इस Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम जून 3rd वीक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। जो भी एस्पिरेंट्स हमारे डेली करंट अफेयर्स नहीं देख पाते हैं वो इस वीडियो के थ्रू अपने जून 3rd वीक के सभी करंट अफेयर्स कवर कर सकते हैं। और साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को जरूर पढ़ें। कोई भी आपकी, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं, कोई क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। निम्नलिखित में से किसने project O two for India launch किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, office of principal scientific adviser launched the project O two for India. जानते हैं इसके बारे में। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत आने वाले office of principal scientific adviser द्वारा project O two for India launch किया गया है। इसका उद्देश्य भारत में ऑक्सीजन की मांग को पूरी करने के लिए ऑक्सीजन का एक नेशनल कंसोर्टियम बनाना है जो ऑक्सीजन प्रोडक्शन इंफ्रास्ट्रक्चर का कार्य सुचारू रूप से चला सके। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये office of the principal scientific adviser है, इसकी स्थापना नवंबर 1999 यानी 1999 में की गई थी। और अगर हम बात करें प्रेजेंट टाइम में जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, ये है प्रोफेसर के विजय राघवन। और आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये office of principal scientific adviser है, इसके तहत इन्होंने दो प्रोग्राम, जो दो इनिशिएटिव हैं, ये इनके काफ़ी फेमस हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसमें एक पहला तो ये है पीएम स्टैक यानी prime minister's science technology and innovation advisory council, और दूसरा है ईटीजी यानी एम्पावर्ड टेक्नोलॉजी ग्रुप। तो ये दोनों याद रखिएगा, ये office of the principal scientific adviser के अंतर्गत आते हैं। दोनों इनिशिएटिव इनके द्वारा लिए गए हैं। आगे बढ़ते हैं, इसराइल के नए प्रधानमंत्री कौन हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Naftali Bennett is the new prime minister of Israel. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए, नफ्ताली बेनेट ये यमीना पार्टी के हैं, पहली बात तो आप ये याद रखिएगा। और इनको सितंबर 2023 तक के लिए इसराइल का प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है, क्योंकि यहाँ पर मेजोरिटी किसी पार्टी को नहीं मिली है और आठ पार्टीज ने मिलाकर एक कोलिशन गवर्नमेंट यहाँ पर बनाने का प्रयास किया है। और इसमें 2023 तक ये रहेंगे प्राइम मिनिस्टर, और उसके बाद यायर लापिद जो कि, जो कि आपके येश अतीत पार्टी के हैं, ठीक है, उसके बाद ये प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे। तो इस तरह की पावर शेयरिंग यहाँ पर हुए, ये दो साल के लिए, फिर उसके बाद बन जाएंगे दो के बाद। तो ये दोनों फैक्ट आप याद रखिएगा। साथ ही आपको बता दें फिलहाल कौन है प्राइम मिनिस्टर, ये है बेंजामिन नेतन्याहू, इन्हें बीबी भी कहते हैं और ये इसराइल के लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। और इनकी पार्टी क्या है, लिकुड पार्टी, ये भी आप याद रखिएगा। और अब ये ऑपोजिशन लीडर की तरह कार्य करेंगे और पांच कार्यकाल इन्होंने अब तक किए हैं, 1996 से 1999 के बीच और फिर 2009 से 2021 के बीच। इसराइल की अगर हम बात करें तो प्रेसिडेंट है इसाक हेर्जोग। देखिए फ़िलहाल तो रियूबेन रिवलिन है, लेकिन इसाक हेर्जोग ये जुलाई में बन जाएंगे क्योंकि इनका नाम तय हो चुका है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर आपको अपडेटेड नाम लिखा है। ऑफिशियल लैंग्वेज हिब्रू है और करेंसी यहाँ की न्यू शेकेल है। लेजिस्लेचर का नाम है यहाँ का नेसेट, तो यहाँ की संसद का नाम है नेसेट। 120 सीट्स हैं, ये आप याद रखिएगा। मेजोरिटी के लिए 61 सीट्स के अराउंड चाहिए होती है। और देखिए ये सभी पार्टीज़ हैं यहाँ पर, एट पार्टीज़ ने मिलाकर यहाँ पर ये गवर्नमेंट बनाई है। अच्छा, ऐसा भी कहा जा रहा है कि ये गवर्नमेंट ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगी। क्यों नहीं चलेगी? देखिए जो ये नफ्ताली बेनेट हैं, ये बिल्कुल कट्टर, जिसे बोलते हैं ना, कट्टर होते हैं अपने देश के लिए, उस तरह के ये इंसान हैं। तो टू स्टेट सॉल्यूशन को तो ये बिल्कुल नहीं मानते हैं। साथ ही इनका ये कहना है कि केवल एक ज्यूइश स्टेट ही होना चाहिए, कैपिटल जेरूसलम होनी चाहिए, बाकी इसके अलावा कुछ नहीं होना चाहिए। इस तरह की जो है ये सोच रखते हैं। तो दिक्कत यहाँ पर ये है, ये जो आप पार्टी देख रहे हैं आर ए ए एम या राम आप इसको कह सकते हैं, ये जो पार्टी है ये है अरेबिक पार्टी, ठीक है। तो अब आपको पता है कि अरब लोग और जो आपका ये ज्यूज़ हैं तो इनके बीच रिश्ते नहीं हैं अच्छे। तो अब ये जो अरेबिक पार्टी है ये भी इस कोलिशन गवर्नमेंट का हिस्सा है। तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है, जब दो अल विपरीत विचारधारा के लोग एक साथ आते हैं तो कहीं ना कहीं आगे जाकर टकराव जरूर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर और भी दो तीन पार्टीज़ ऐसी हैं। तो यहाँ पर जो है सेक्युलर और रिलीजियस दोनों तरह के माइंड यहाँ पर मिक्स हो गए हैं। जैसे भारत में जम्मू एंड कश्मीर में महबूबा मुफ्ती और बीजेपी गवर्नमेंट नहीं चल सकी, जैसे दिल्ली में अरविंद केजरीवाल और कांग्रेसी गवर्नमेंट नहीं चल सकी, तो इसी तरह से ये गवर्नमेंट बनी है। तो कहा जा रहा है कि फिर से ये जो इन सब पार्टी का जो कोलिशन है ये मेन रूप से इसलिए हुआ है ताकि जो ये बेंजामिन नेतन्याहू हैं इनको पावर से अलग रखा जा सके, इनको यहाँ से हटाया जा सके। तो केवल मोटो इनका यही रहा है। आगे बढ़ते हैं, कौन सा राज्य युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान शुरू करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option D. So Madhya Pradesh government will launch Yuva Shakti corona Mukti Abhiyan. तो इस अभियान का मकसद है कि जो युवा लोग हैं वो लोगों को इस बारे में जो है बताएं कि कोविड नाइन्टीन से किस तरह से आप अपने आप को बचा सकते हैं, क्या-क्या प्रिकॉशंस आपको लेने चाहिए और किस तरह से आप दूसरों की मदद कर सकते हैं। तो जैसा कि नाम से भी है, युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान।
बात करें अगर हम मध्य प्रदेश की तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान हैं। गवर्नर यहाँ की आनंदीबेन पटेल हैं, एडिशनल चार्ज यहाँ पर निभा रही हैं, ये उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं। कैपिटल है भोपाल। मध्य प्रदेश के बारे में आपको ये सभी जानना चाहिए। Bandhavgarh national park, Kanha national park, Satpura national park, Sanjay national park, Madhav national park, Van Vihar national park, Panna national park, Pench national park, Pachmarhi bio biosphere reserve, Amarkantak biosphere reserve, Khajuraho group of monuments और ग्रेट स्तूपा ऑफ सांची, ये सभी मध्य प्रदेश में स्थित है। साथ ही महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग ये फ्रेंड्स उज्जैन में है और उज्जैन जो है शिप्रा नदी के तट पर स्थित है। इस पूरी स्लाइड में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए ये भी है, क्योंकि कई एग्जाम में पूछा जा चुका है कि उज्जैन किस नदी के तट पर है, तो आंसर रखिए, याद रखिएगा शिप्रा नदी के तट पर है। देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट यहाँ पर है, ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है, बैंक एग्जाम में भी पूछा गया है और SSC एग्जाम में भी ये पूछा गया है। साथ ही राजा भोज इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी यहीं पर स्थित है। और भीमबेटका रॉक शेल्टर्स और एंशियंट सिटी ऑफ मांडू, ये मांडू सिटी ये भी यहीं पर स्थित है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। भारत के किस पूर्व क्रिकेटर को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So former Indian cricketer Vinoo Mankad has been included in the International Cricket Council's Hall of Fame. तो देखिए भारत के पूर्व क्रिकेटर रहे हैं वीनू मांकड़, तो इनके समेत 10 प्लेयर्स को आईसीसी ने अपने हॉल ऑफ फेम में इंक्लूड किया है। तो अब टोटल संख्या 103 हो गई है, 103 प्लेयर हॉल ऑफ फेम में इंक्लूड कर दिए गए हैं। वीनू मांकड़ की अगर बात करें तो भारत के लिए 44 टेस्ट खेले हैं, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और बाकी के जो मैंने आपको प्लेयर्स बताए ये सभी प्लेयर्स हैं, तो इनका नाम नहीं लूँगा मैं, सीधा आगे बढ़ेंगे, आप इनको देख सकते हैं एक बार। बाकी आपके लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वीनू मांकड़ को किया है और 44 टेस्ट इन्होंने भारत की ओर से खेले हैं। किस बैंक ने collateral free Kavach personal loan launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option A. So State Bank of India has launched collateral free Kavach personal loan. जानते हैं इसके बारे में तो देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपने कस्टमर्स के लिए, ताकि कोविड नाइन्टीन का जो ट्रीटमेंट है अपना और अपनी फैमिली का वो सही से कर सकें, उनके पास मनी की कोई शॉर्टेज ना हो, इसलिए कवच पर्सनल लोन इसने लॉन्च किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। तो इसके तहत मिनिमम पच्चीस हज़ार रुपये का रुपये तक का लोन ले सकते हैं और मैक्सिमम यहाँ पर पाँच लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। खास बात यह है कि 8.5% पर एनम का इंटरेस्ट यहाँ पर बैंक इनसे चार्ज करेगा, जो कि काफ़ी कम इंटरेस्ट यहाँ पर माना जाता है, ये आप याद रखिएगा। साथ ही कोलेट्रल फ्री लोन है, यानी कुछ भी गिरवी रखने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी सुरक्षा गारंटी देने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही तीन मंथ का मॉरेटोरियम पीरियड भी मिलेगा, यानी कि जब आपके लोन की अवधि पूरी हो रही है चुकाने की, उसके बाद तीन महीने की मोहलत आपको और दी जाएगी।
बाकी ये एसबीआई के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का पूरा सेटअप है। चेयरमैन आप जानते हैं दिनेश कुमार खारा हैं और चार मैनेजिंग डायरेक्टर हैं C S Shetty, Ashwini Bhatia, Swaminathan J और अश्विनी कुमार तिवारी। हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। कौन सा राज्य तीन दिवसीय त्योहार राजा या राजा पर्व या मिथुन संक्रांति मनाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option B. So Orissa state celebrates a three three day long festival Raja Raja Parv और मिथुना संक्रांति। जानते हैं इसके बारे में। देखिए आप देख भी सकते हैं क्यों इंपॉर्टेंट है। Prime Minister extends best wishes to people of Orissa on Raja Parv. तो देखिए तीन दिन का ये फेस्टिवल होता है, पंद्रह से अट्ठारह जून तक ये मनाया जा रहा है। और ये जो है नारी नारी का सम्मान को देखते हुए ये त्यौहार मनाया जाता है। और <clears throat> ये जो टर्म राजा है ये राजस्वला इससे बना है। राजस्वला का मतलब होता है कि जो मेंस्ट्रुएटिंग वुमन होती हैं उनसे संबंधित ये फेस्टिवल है। तो इसमें क्या होता है, जो भी वुमेन है तो जब वो इस इस दौरान होती हैं तो उनको जो है घर के कामों से ब्रेक दिया जाता है और उनको जो है एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के लिए कहा जाता है, ठीक है, ताकि वो अच्छे से अपना मनोरंजन कर सकें। तो काफ़ी अच्छा त्यौहार है। आगे बढ़ते हैं। किस आईआईटी ने भारत का पहला बिजली मुक्त सीपीएपी उपकरण जिसका नाम जीवन वायु है इसको विकसित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option B. So IIT Ropar has developed India's first power free CPAP device Jeevan Vayu. जानते हैं इसके बारे में। देखिए आईआईटी रोपड़ आप जानते हैं पंजाब में है, तो इसने इंडिया का फर्स्ट पावर फ्री यानी इसमें बिजली की ज़रूरत नहीं है सीपीएपी डिवाइस जीवन वायु को लॉन्च किया है। सीपीएपी का मतलब है कॉन्टिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। तो देखिए जैसे कोविड नाइन्टीन में भी हम देख रहे हैं कई लोगों को ब्रीदिंग की दिक्कत हो रही है शुरुआती चरण में भी और लास्ट में भी। इसी तरह से इसका काम क्या होता है, ये फेफड़ों को एक्सपेंड करता है, लंग्स को एक्सपेंड करता है, फेफड़ों को फुलाने का कार्य करता है, नाक में हवा भरता है, तो ये इसका काम होता है। तो अब तक इसमें जो है पावर सप्लाई की ज़रूरत होती है, लेकिन अब जो आईआईटी रोपड़ ने बनाया है बिल्कुल पावर फ्री है, इसमें पावर की ज़रूरत नहीं है। साथ ही इसका उपयोग उसमें भी किया जाता है, जैसे जो बच्चे होते हैं उनके जो लंग्स होते हैं वो फुली डेवलप्ड नहीं होते हैं, तब इसकी सहायता से जो सीपीएपी है इसकी सहायता से उनके जो लंग्स हैं उसमें उनमें जो है हवा भरी जाती है। किस राज्य ने अनुप्रति कोचिंग योजना शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So Rajasthan state launched Anuprati coaching scheme.
तो देखिए, राजस्थान के चीफ मिनिस्टर ने अनुप्रति कोचिंग स्कीम लॉन्च की है। किस लिए? जो भी अंडर प्रिविलेज्ड स्टूडेंट्स हैं तो उनको एंट्रेंस एग्जामिनेशन और सिविल सर्विसेज, प्रोफेशनल कोर्स, इन सब की तैयारी करने के लिए जो है उपलब्ध सुविधा प्रोवाइड कराई जा सके। तो इसमें जो भी स्टूडेंट्स हैं जो शेड्यूल्ड कास्ट से हैं, जो शेड्यूल्ड ट्राइब से हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस से हैं, माइनॉरिटी से हैं या इकोनॉमिकल वीकरी, वीकर सेक्शन से हैं, और इनकी जो पर एनम आय है वो एट लाख रुपीज़ से कम है, तो इन सभी को इस स्कीम का फ़ायदा दिया जाएगा। बाकी बात करें राजस्थान की तो सीएम है अशोक गहलोत, गवर्नर है कलराज मिश्रा और कैपिटल है जयपुर। किसने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा डिजाइन और निर्मित तीन एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर्स एम के थ्री के पहले बैच को शामिल किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, करेक्ट आंसर होगा option D. So Indian Coast Guard inducted the first batch of three advanced light helicopters M K three designed and manufactured by Hindustan Aeronautics Limited. ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डिफेंस सेक्शन से। तो देखिए, कोस्ट गार्ड ने जो है 16 एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर्स एम के थ्री इसका ऑर्डर दिया हुआ है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को बनाने के लिए। तो इन 16 में से अब पहले 3 कोस्ट गार्ड को मिल गए हैं और इन्होंने अपनी सेवा में इनको इंक्लूड कर लिया है, इंडक्ट कर लिया है। आपको ये भी जानना चाहिए कि जो इंडियन कोस्ट गार्ड है इसके डायरेक्टर जनरल हैं कृष्ण स्वामी नटराजन। नई रक्षा नीति के अनुसार भारत के युद्धों और अभियानों के इतिहास का संकलन और अवर्गीकरण आधिकारिक तौर पर कितने वर्षों के भीतर दर्ज किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option A. As per the new defence policy, compilation and declassification of the histories of India's war and operations will be officially recorded within 5 years. देखिए क्या मतलब हुआ इसका। देखिए दो टर्म है, 5 इयर्स और 25 इयर्स, क्या अंतर है दोनों में? देखिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ये कहा है कि जो भी भारत ने युद्ध लड़े हैं, जो भी भारत ने ऑपरेशन किए हैं या अभियान किए हैं, तो उनको जो है ऑफिशियली एक तरह से कंपाइल करना, क्या-क्या भारत की स्ट्रेटजी रही, क्या-क्या भारत ने किया उसमें, तो 5 साल के अंदर अंदर, मान लीजिए आज कोई ऑपरेशन हुआ है तो अगले 5 साल के अंदर अंदर पूरा उसका जो है कागज़ पर वो अच्छे से होना चाहिए, उसका कंपाइलेशन सही से होना चाहिए, ये कहा है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने। उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ये भी कहा है कि 25 साल के अंदर अंदर अब जो हम, जो भी हमने ऑपरेशन किए हैं, जो भी हमने युद्ध लड़े होंगे, उनको हम डी क्लासीफाई कर देंगे, यानी पब्लिक स्पेस में हम उनको रख देंगे, यानी पब्लिक स्पेस, पब्लिक डोमेन में उनको हम रख देंगे। ऐसा नहीं होगा कि उनको क्लासीफाई किया जाएगा, यानी कि उनको गुप्त रखा जाएगा, उनको जो है आम जनता भी उनको देख सकती है जो एक्सेस करना चाहे। लेकिन कुछ इसमें ऐसा नहीं है कि हर, हर कोई, हर किसी वॉर को कर देंगे। जैसे इंडिया चाइना का जो वॉर हुआ था तो उसकी अभी भी फाइल पब्लिक डोमेन में नहीं है, ठीक है। तो इस तरह के कुछ जो है यहाँ पर एक्सेप्शन रहेंगे।
तो ये जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ये जो बदलाव किए हैं किसकी वजह से किए हैं? कारगिल रिव्यू कमेटी ये बनी थी, इसको हेड किया था के सुब्रमण्यम ने, और उसके बाद फिर एन एन वोरा कमेटी भी बनी। तो इन दोनों ने ही इस तरह के सेटअप की जो है यहाँ पर सिफारिश की थी। रक्षा क्षेत्र में अनुसंधान और नवाचार के लिए रक्षा मंत्रालय द्वारा कितनी बजटीय सहायता को मंजूरी दी गई है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option B. So a budgetary support of 499 crore rupees has been approved by the Defense Ministry for research and innovation in the defense sector. तो देखिए, डिफेंस सेक्टर में रिसर्च एंड इनोवेशन के लिए 498.8 करोड़ रुपीस का बजटरी सपोर्ट यहाँ पर दिया गया है। किसे दिया गया है? Innovations for defence excellence IDEX, defence innovation organisation, जो ये ऑर्गेनाइजेशन है इसको दिया गया है अगले पाँच साल के लिए। तो देखिए, ये जो आप टर्म देख रहे हैं I D E X D I O, तो ये जो है डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है और इसी के ऊपर ये जिम्मा दिया हुआ है, इसी की जिम्मेदारी दी हुई है कि भारत जो है अपने बलबूते पर जो मैन्युफैक्चर कर सके, डिफेंस इक्विपमेंट जो हैं उनको मैन्युफैक्चर कर सके और सेल्फ रिलायंस बन सके, तो उसकी जिम्मेदारी इसको दी हुई है। तो इसी को ये बजट जो है दिया गया है। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि डिफेंस मिनिस्ट्री ने एक टारगेट भी रखा हुआ है, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट फाइव ईयर में डिफेंस मिनिस्ट्री ने टारगेट रखा है कि टोटल 1.75 लाख करोड़ रुपए का या फिर 25 बिलियन यूएस डॉलर का टर्नओवर हम प्राप्त करेंगे। और इसी के साथ डिफेंस मिनिस्ट्री ने ये भी टारगेट रखा हुआ है कि इसके अंतर्गत ही जो 5 बिलियन यूएस डॉलर यानी 35,000 करोड़ रुपए का हम जो मिलिट्री हार्डवेयर है उसको एक्सपोर्ट करेंगे। ठीक है, तो इतने इतने रुपए तक का या इतने डॉलर तक का मिलिट्री जो हार्डवेयर है, जो इक्विपमेंट है, उनको हम एक्सपोर्ट करेंगे। तो सेल्फ रिलायंस की तरफ यहाँ पर जो है भारत का जो डिफेंस सेक्टर है वो बढ़ता हुआ दिख रहा है। किस मंत्रालय ने C A I M S launch किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So ministry of youth affairs and sports launched C A I M S. अब ये सी ए I am S का मतलब है central athlete injury management system. नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि किस लिए है। तो देखिए, जो union minister for youth affairs and sports हैं किरण रिजिजू, तो इन्होंने central athlete injury management system C A I M S इसको लॉन्च किया है। तो इसका मकसद क्या है? जो एथलीट्स हैं उनको स्पोर्ट्स मेडिसिन और रिहेबिलिटेशन सपोर्ट प्रोवाइड कराना। यानी कि मान लीजिए कोई एथलीट है, जिस जगह भी उसका घर है, जहाँ पर भी वो रहता है, और उसको कोई वो किसी इंजरी से गुजर रहा है, तो उसको जो मेडिकल फैसिलिटी है वहीं पर प्रोवाइड कराना, एक उन्नत क्वालिटी की मेडिकल फैसिलिटी उसको उसी जगह पर प्रोवाइड कराना, ये इस स्कीम का मेन उद्देश्य है।
साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए, इसकी एक फेमस जो आपका ये स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है, इसकी एक फेमस स्कीम ये भी है, overview of target Olympic podium scheme, जिसे टॉप्स भी बोलते हैं। तो याद रखिएगा 2014 में सबसे पहले इसको लॉन्च किया गया था और इसका मकसद यही है कि जो भी ओलंपिक में भारत की ओर से जो पार्टिसिपेट करें और जो और भी जो इंटरनेशनल इवेंट्स होते हैं तो उनमें जो भी हमारे प्लेयर्स होते हैं उनको एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कराया जाए, अच्छे कोचेज़ इनको प्रोवाइड कराए जाए। तो याद रखिएगा टॉप्स। बुजुर्ग दुर्व्यवहार रोकथाम दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So world elder abuse awareness day is observed on June 15। और फ्रेंड्स ये भी आप याद रखिएगा, इसी से जुड़ा है डेकेड ऑफ हेल्दी एजिंग। तो यूनाइटेड नेशंस जो है 2021 से 2030 का जो डेकेड है, जो दशक है, इसको डेकेड ऑफ हेल्दी एजिंग इस रूप में मना रहा है, तो ये भी आप याद रखिएगा। अशोक पनगड़िया जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. Ashok Panagariya who passed away recently was associated with medical field. तो देखिए काफ़ी फेमस न्यूरोलॉजिस्ट थे और पद्मश्री भी इनको मिला था डॉक्टर अशोक पनगड़िया। और इनके निधन पर प्राइम मिनिस्टर ने, वाइस प्रेसिडेंट ने और प्रेसिडेंट ने, इन सभी ने शोक व्यक्त किया है। तो इस तरह की जो पर्सनैलिटीज़ होते हैं जिन पर जो प्राइम मिनिस्टर हो गए ये सभी शोक व्यक्त करते हैं, तो ये आपके एग्जाम के लिए भी जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है, ओबिचुरी सेक्शन में पूछ ले जाते हैं। और इनका एक जो मेमोआ है मॉन्क इन अ मर्क, ये भी बिल्कुल जल्द में ही लॉन्च होने वाला है। तो याद रखिएगा किसका है ये, इन्हीं का है, अशोक पनगड़िया का। तो जुलाई में शायद ये लॉन्च होगा। दगमारा जल विद्युत परियोजना के कार्यान्वयन के लिए किस बिजली कंपनी ने BSHPC के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So NHPC has signed an MOU with BSHPC for implementation of Dagmara HE project. तो देखिए जो NHPC है इसने Bihar state hydro electric power corporation limited यानी BSHPC इसके साथ एक 130.1 मेगावाट का जो दगमारा हाई हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है तो इसके लिए एक MOU को साइन किया है। NHPC के बारे में आपको जानना चाहिए कि इसके CMD यानी chairman and managing director Abhay Kumar Singh हैं और NHPC का हेडक्वार्टर्स फरीदाबाद हरियाणा में है। सतत विकास लक्ष्यों के लैंगिक समानता पैरामीटर पर किस राज्य को भारत में शीर्ष प्रदर्शन करने वाला राज्य घोषित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So Chhattisgarh has been declared the top performing state in India on the gender equality parameter of the sustainable development goals. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में।
देखिए, नीति आयोग ने हाल ही में sustainable development goal India index report 2021 जारी की है। इसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के जेंडर इक्वालिटी यानी लैंगिक समानता पैरामीटर पर छत्तीसगढ़ सबसे टॉप स्टेट है और Andaman and Nicobar top union territory है। ये इंडेक्स नीति आयोग ने यूएन इंडिया के साथ मिलकर डेवलप किया है। इस इंडेक्स में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को 115 इंडिकेटर्स के आधार पर रैंक किया जाता है। ये indicators ministry of statistics and programme implementation, इसका जो नेशनल इंडिकेटर फ्रेमवर्क है, इसके आधार पर तैयार किए गए हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर हैं ये भूपेश बघेल हैं। यहाँ की गवर्नर हैं अनुसुईया उइके, कैपिटल रायपुर है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि छत्तीसगढ़ ने हाल ही में chief ministers tree plantation pro, promotion scheme इसको लॉन्च किया है और महतारी दुलार योजना इसको लॉन्च किया है। तो दोनों आप याद रखिएगा, chief ministers tree plantation promotion scheme और महतारी दुलार योजना, इन दोनों को छत्तीसगढ़ ने लॉन्च किया है। अच्छा, यहाँ पर हमने ये देखा है कि किस कैटेगरी में, जेंडर इक्वालिटी की कैटेगरी में हमने यहाँ पर देखा है। इसी तरह से और स्टेट्स भी पूछे जा सकते हैं, जैसे आपसे क्लाइमेट एक्शन में पूछा जा सकता है तो उसमें उड़ीसा टॉप पर रहा है, लाइफ बिलो वाटर में भी उड़ीसा टॉप पर रहा है, नो पॉवर्टी में तमिलनाडु टॉप पर रहा है, जीरो हंगर में केरला टॉप पर रहा है। तो पहले अभी हम इस इंडेक्स को डिस्कस कर चुके हैं और पूरा चार्ट भी आपके साथ शेयर किया था, तो उसमें आप ज़रूर देख लीजिएगा। अब जानते हैं छत्तीसगढ़ के बारे में थोड़ा सा स्टैटिक जीके। देखिए, छत्तीसगढ़ राज्य 1 नवंबर साल 2000 में बना था और इसको एंशिएंट टाइम्स में दक्षिण कौशल के नाम से जाना जाता था। साथ ही यहाँ पर चित्रकूट फॉल्स भी है, ये कई बार एग्जाम से पूछा जा चुका है और इसको नायग्रा फॉल्स ऑफ इंडिया इस नाम से भी जाना जाता है। पांडवानी, राउत नाच, सुआ नाच ये यहाँ के काफ़ी फेमस नृत्य है। और मेन पार्ट यहाँ पर एक जगह है, हिल स्टेशन है, इसको शिमला या स्विस ऑफ छत्तीसगढ़ के नाम से जाना जाता है। साथ ही Achanakmar wildlife sanctuary, Bhoramdev wildlife sanctuary, Sitanadi wildlife sanctuary, Tamor Pingla wildlife sanctuary, Narsinghgarh wildlife sanctuary, Kanger valley national park, Guru Ghasidas national park और इंद्रावती टाइगर रिजर्व छत्तीसगढ़ में लोकेटेड है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट भी यहाँ पर है, कई बार पूछा जा चुका है स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। मिल्खा सिंह की पत्नी निर्मल कौर, जिनका हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया, इन्होंने किस खेल में भारत की कप्तानी की थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So Nirmal Kaur, wife of Milkha Singh, who passed away recently due to COVID-19, captained India in volleyball.
जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। तो मिल्खा सिंह की वाइफ रही हैं ये निर्मल कौर, और इन्होंने जो है भारतीय टीम को जो वॉलीबॉल में भारतीय टीम की कप्तानी भी की है और इनका हाल ही में निधन हो गया है। अच्छा, इस तरह से भी हेडलाइन बनती है, मैंने आपके साथ पहले भी डिस्कस किया था। Milkha Singh's wife Nirmal Kaur succumbs to COVID nineteen. ये जो वर्ड है ना फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जब आप इंग्लिश का इंग्लिश का सेक्शन जो आपके एग्जाम में आता है तो उसमें जो गैप वाले होते हैं ना, जिसमें आपको फिल इन द ब्लैंक्स वाले होते हैं, तो इसमें आपके साथ ये टू हटा दिया जाता है और फिर यहाँ पर पूछ लिया जाता है कि यहाँ पर क्या आएगा, टू आएगा, बाय आएगा, ऑफ आएगा, फ्रॉम आएगा, ठीक है। तो हमेशा याद रखिएगा जो ये सकम जो शब्द है इसके बाद टू आता है और इसका मतलब आता है कि कोई लड़ाई हार जाना, ठीक है। या और ज़्यादातर ये आजकल आप न्यूज़पेपर अगर डेली पढ़ते हैं इंग्लिश में, इंग्लिश के, तो उसमें ये वर्ड आपको काफ़ी आम दिखेगा। तो इसका मतलब होता है जब कोई ज़िंदगी की जंग हार जाता है। तो जैसे आपने अभी देखा होगा कि रोहित सरदाना है ना, कोविड नाइन्टीन के कारण उनका निधन हो गया, तो इस तरह से तब भी हेडलाइन बनी थी Rohit Sardana succumb to COVID nineteen. इसी तरह से मान लीजिए किसी स्टेट में कई सारे पॉजिटिव पेशेंट मिले हैं और कुछ की डेथ हो गई है, तो इस तरह से हेडलाइन बनती है two thirty seven tested positive in Uttarakhand and seven succumb, यानी सात की मृत्यु हो गई है। तो ये शब्द आप याद रखिएगा और इसके बाद टू आता है। आगे बढ़ते हैं। फ्रेंच ओपन एकल जीत के बाद नोवाक जोकोविच कम से कम दो बार सभी ग्रैंड सभी चार ग्रैंड स्लैम जीतने वाले इतिहास में और ओपन युग में पहले केवल तीसरे खिलाड़ी बन गए हैं। रॉड लेवर पहले थे, दूसरा कौन था? देखिए आपको मैं समझाऊंगा इस क्वेश्चन को, शायद अभी ना समझ में आया हो। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option C. After French Open singles victory, Novak जोकोविच became only the third player in history to win all four Grand Slams at least twice. Rod Laver was the first and Roy Emerson was second. देखिए आपके एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने ये अलग से इस तरह से फ्रेम किया है, क्योंकि फ्रेंच ओपन पर हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो मेन उद्देश्य यही था कि आपको ये बताना कि ये तीसरे खिलाड़ी कैसे बने हैं और फर्स्ट खिलाड़ी किस कैटेगरी में बने हैं। देखिए तो नो नोवाक जोकोविच ने आपको पता होगा अपना सेकंड फ्रेंच ओपन जीता है और ये इनका total nineteenth grand slam title रहा है। इन्होंने किसे हराया है? इन्होंने हराया है स्टेफेनोस सित्सिपास को हराया है और रोलैंड गैरोस टूर्नामेंट भी बोला जाता है फ्रेंच ओपन को। साथ ही आप याद रखिएगा, देखिए ओपन एरा मैंने आपको समझाया था ओपन एरा का मतलब क्या होता है। तो ओपन एरा जब से स्टार्ट हुआ है तब से तो जोकोविच जो है ये पहले प्लेयर बने हैं जिन्होंने जो चारों ग्रैंड स्लैम है उनको कम से कम दो बार तो जीता ही है। चारों ग्रैंड स्लैम कौन से हैं? Australian Open, French Open, Wimbledon और यूएस ओपन। तो कम से कम दो बार तो इन्होंने जीता ही है। ऐसा करने वाले ये पहले प्लेयर बने हैं ओपन एरा में, ओपन एरा के बाद से।
लेकिन जब से शुरू ओपन एरा के पहले से और अब तक ये थर्ड मैन बने हैं। इनसे पहले इनसे पहले रॉय एमरसन और रॉड लेवर ये कीर्तिमान हासिल कर चुके हैं। तो इसलिए क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। किस बैंक ने घर घर राशन कार्यक्रम शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So IDFC First Bank has launched Ghar Ghar ration programme. तो देखिए आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने घर घर राशन प्रोग्राम लॉन्च किया है। तो इसमें जो भी बैंक के एम्प्लॉयज़ हैं वो अपनी पॉकेट से कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन करेंगे। जो इनके लो इनकम कस्टमर हैं, जो बैंक के लो इनकम कस्टमर हैं, उनकी सहायता करेंगे, उनको राशन किट भी प्रोवाइड कराएंगे जिसमें एक महीने तक का राशन होगा। तो इस तरह से यहाँ पर सहायता की जाएगी जो भी लो इनकम कस्टमर हैं इस बैंक के। साथ ही आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की अगर हम बात करें तो इसके एमडी एंड सीईओ हैं वी वैद्यनाथन, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। हाल ही में किस एसेट मैनेजमेंट कंपनी ने बैंकिंग और वित्तीय सेवाएं new fund offer NFO launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So HDFC mutual fund has recently launched banking and financial services new fund offer. देखिए एसेट मैनेजमेंट कंपनी और म्यूचुअल फंड यानी कि एक ही बात होती है, एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी जो है वो म्यूचुअल फंड्स को हैंडल करती है। तो देखिए HDFC asset management company ने एक न्यू फंड ऑफर लॉन्च किया है। किसका? HDFC banking and financial services fund का। और इसका मकसद ये है कि जो banking and financial services sector है इसमें इन्वेस्ट करना। देखिए एसेट मैनेजमेंट कंपनी क्या होती है, ये जो है अलग अलग इन्वेस्टर्स से जो है कुछ इन्वेस्टमेंट कलेक्ट करती है। जब इन्वेस्टमेंट कलेक्ट हो जाता है तो उसके बाद एक फंड बना दिया जाता है और उस फंड को अलग अलग जगह पर इन्वेस्ट कर दिया जाता है, जैसे कि स्टॉक्स में, ठीक है, और रियल इस्टेट में, बॉन्ड्स में, शेयर्स में, यहाँ पर इनको इन्वेस्ट कर दिया जाता है। फिर जो रिटर्न मिलता है वो रिटर्न इनको पास कर दिया जाता है और अपनी फीस ये लोग जो है उसमें रख लेते हैं। तो इसको बोलते हैं एसेट मैनेजमेंट कंपनी। और इसी तरह से ही म्यूचुअल फंड भी यही है, ठीक है। तो अब देखिए जो ये एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, तो ये जो HDFC banking and financial services fund है, तो अब ये जो है बैंकिंग एंड सर्विसेज सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाहता है। तो अब इसको कैपिटल रेस करनी होगी। तो कैपिटल रेस करने के लिए इसने न्यू फंड ऑफर जारी किया है, यानी कि इसने इन्वेस्टर्स को बुलाया है कि आप जो है अब जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। मतलब एक नए तरह का यहाँ पर एक फंड बनाने की कोशिश की जा रही है जो कि banking and finance financial sectors में जो है इन्वेस्ट करेगा। तो एक नया फंड बनाने की कोशिश की जा रही है, तो इसलिए इन्वेस्टर्स को कहा गया है कि आप जो है इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इसको बोलते हैं न्यू फंड ऑफर, नाम से ही पता चल रहा है। तो हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों के लिए जोखिम आधारित आंतरिक ऑडिट प्रणाली का विस्तार किया है। आरबीआईए का अर्थ क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option A. Recently the Reserve Bank of India has extended risk based internal audit system for housing finance companies. RBIA stands for risk based internal audit. तो याद रखिएगा, इसकी फुल फॉर्म पूछी जाती है। देखिए क्या मतलब हुआ, पहले तो ये समझ लीजिए रिस्क बेस्ड इंटरनल ऑडिट का मतलब क्या है। ऑडिट तो आप समझते हैं कि बैंक के जो भी खाते वगैरह हैं उनकी जांच करना और जो भी मैनेजमेंट है उसकी आ, उसको जो है एक बार परीक्षण करना कि सही से चल रहा है या नहीं चल रहा है। ऑडिट जो है एक्सटर्नल ऑडिट हो सकता है, यानी कि आप किसी थर्ड पार्टी से अपनी कंपनी का ऑडिट करा रहे हैं। एक होता है इंटरनल ऑडिट, यानी आप अपनी कंपनी में ही एक जिम्मेदारी दे दे रहे हैं किसी को कि आप जो है ऑडिट कीजिए, उसको बोलते हैं internal audit. Risk based internal audit मतलब कि मैनेजमेंट जो जो आपके इनका जो बैंक होगी या फिर एनबीएफसी होगी, तो उसका जो मैनेजमेंट है वो किस तरह से सही काम कर रहा है, उसके खाते जो है प्रॉपर हैं, क्या वो गाइडलाइंस फॉलो कर रहे हैं, तो इस तरह की चीज़ें बता सके, उस ऑडिट से पता चल सके, जो भी टॉप मैनेजमेंट है, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, उनको पता चल सके कि उनकी जो कंपनी है वो किस ओर जा रही है, तो उसको बोलते हैं रिस्क बेस्ड इंटरनल ऑडिट। यानी कोई रिस्क है, अगर कोई रिस्क आने वाला है तो उससे पहले ही उनको जो है पता पता चल जाए, ताकि वो आगे के अपने काम जो है सही कर लें, तो उसको बोलते हैं risk based internal audit. I hope आप समझ गए होंगे। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अब ये जो है ये प्रक्रिया रिस्क बेस्ड इंटरनल ऑडिट की, ये हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के लिए भी एक्सटेंड कर दी है। अच्छा, अब देखिए फाइनेंस कंपनीज किस तरह की हैं। एक तो वे हैं जो डिपॉजिट लेती है, तो उन तो जो भी डिपॉजिट लेने वाली हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज हैं, इनको तो सभी को risk based internal audit system अपनाना है। लेकिन जो इस तरह की हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है जो डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करती हैं और उनका साइज पाँच हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का है, उनका जो एसेट साइज है ये पाँच हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का है, उनको ये सिस्टम अपनाना है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यह भी कहा है कि आप इस तरह का फ्रेमवर्क तीस जून दो हज़ार बाईस तक जो है इम्प्लीमेंट कीजिए। आगे बढ़ते हैं। किसने अपना संस्मरण होम इन द वर्ल्ड लिखा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Amartya Sen has penned his memoir Home in the World. तो ये इनका मेमोआ है होम इन द वर्ल्ड, ये इन्होंने लिखा है और ये जुलाई में रिलीज होगा। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो अमर्त्य सेन है इनको नोबेल प्राइज़ मिला है इकोनॉमिक साइंस में 1998 में और 1999 में इनको भारत रत्न मिला है। किस लिए? वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए। एक बार क्वेश्चन पूछा गया था तो दो तीन तरह की इकोनॉमिक्स दे दिया था और पूछा था कि इनको जो ये जो भारत रत्न मिला है ये किस लिए मिला है, तो वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए मिला है, ठीक है, या फिर नोबेल प्राइज़ जो है इनको वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए मिला है। तो तीन चार तरह की इकोनॉमिक्स ऑप्शन में आ गई थी, तो उसमें सही आंसर होना था वेलफेयर इकोनॉमिक्स।
ये जो नोबेल प्राइज़ मिला है ये मिला है इनको वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए हाल ही में अमर्त्य सेन किस लिए चर्चा में थे, क्योंकि इन्हें स्पेन का प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियस अवार्ड 2021 ये दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, लेपिडोचेलिस ओलिवासिया का सामान्य नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So olive ridley turtle is the common name for Lepidochelys olivacea. देखिए किस लिए ये न्यूज़ में है, यहाँ पर आप देख सकते हैं operation Olivia to rescue of olive ridleys. देखिए जो इंडियन कोस्ट गार्ड है ये हर साल ऑपरेशन ओलिविया इसको चलाता है। किस लिए? जो ऑलिव जो ऑलिव रिडली टर्टल्स हैं जो कि उड़ीसा कोस्ट पर जो हैं ये पाए जाते हैं, ठीक है, अब ब्रीडिंग करते हैं, नेस्टिंग करते हैं, तो इनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये ऑपरेशन हर साल चलाया जाता है और आजकल भी ये चलाया जा रहा है। देखिए अगर आप किसी, अ, पीसीएस टाइप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उस हिसाब से आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरी डिटेल देखिएगा वरना आप स्किप करके आगे चल सकते हैं। देखिए हर तरह के क्वेश्चन मिलेंगे आपको हमारे करंट अफेयर्स में, जो हमारे पुराने व्यूवर्स हैं वो जानते हैं। बैंकिंग के भी मिलेंगे और पीसीएस टाइप क्वेश्चन भी मिलेंगे और जो ग्रुप डी तक के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी आपको मिलेंगे। तो हर तरह का जो है हम क्वेश्चन लेके चलते हैं, इसलिए आप डाउट ही मत रहा कीजिए कि ये सेशन SSC के लिए है या बैंकिंग के लिए है, सब कवर करेंगे जो भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है, चाहे स्टैटिक हो चाहे वो प्योर करंट अफेयर्स हो। तो देखिए ऑलिव रिडली, इसको मैंने आपको बता दिया, ये इसका नाम है लेपिडोचेलिस ओलिवासिया, और ये जो है आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है। और इसकी जो पांचों स्पीसीज हैं ये भारत में पाई जाती हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। और भारत में जो Indian wild life protection act 1972 है इसके शेड्यूल 1 में इसको रखा गया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो उड़ीसा में गहिरमाथा बीच है, यहाँ पर ये जो है भारी संख्या में नेस्टिंग करते हैं। नेस्टिंग मतलब कि ये अपने जो है एग ले करते हैं, काफ़ी संख्या में एग्स यहाँ पर एक होल टाइप का बना लेते हैं, ठीक है, डिग करते हैं और उसके बाद वहाँ पर अपने कई सारी संख्या में एग रख के रखते हैं। और यहाँ पर ये ऋषिकुल्या ये रिवर है, तो इसके माउथ पर ये बीच है, यहाँ पर ये नेस्टिंग करते हैं। निम्नलिखित में से किसने पे बैक इंडिया का अधिग्रहण किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option B. So Bharat Pay has acquired Payback India. तो देखिए जो भारत पे आप सभी जानते हैं, तो इसने पे बैक इंडिया का जो है अधिग्रहण कर लिया, यानी इसको एक्वायर कर लिया। किससे? अमेरिकन एक्सप्रेस और आईसीआईसीआई इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजिक फंड से। हाँ, और भारत पे की अगर हम बात करें तो को फाउंडर एंड सीईओ हैं अश्नीर ग्रोवर। और हाल ही में भारत पे किस लिए न्यूज़ में था? क्योंकि ये आईसीसी का ऑफिशियल पार्टनर बन गया है 2023 तक के लिए।
इंडियन ग्रां प्री फोर किस शहर में आयोजित किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So Indian Grand Prix four will be held in Patiala. तो देखिए एथलेटिक्स से जुड़ा हुआ है ये। एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया ने कहा है कि इंडियन ग्रां प्री फोर ये आपका national institute of sports Patiala यहाँ पर आयोजित किया जाएगा। कई तरह के इवेंट्स होंगे इसमें, जेवलिन थ्रो होगा आपका, long jump, triple jump, shot put, ठीक है, हर्डल्स, ये सभी यहाँ पर खेले जाएंगे। किस आईआईटी के प्रोफेसर शैलेश गणपुले को NSG counter IED and counter terrorism innovator award 2021 मिला है? सही आंसर होगा option D. So professor Shailesh Ganpule from IIT Roorkee has received the NSG counter IED and counter terrorism innovator award 2021। तो इन इन्हें क्यों दिया गया है ये अवार्ड? क्योंकि इन्होंने ब्लास्ट रेजिस्टेंट हेलमेट बनाया है, यानी ऐसा हेलमेट बनाया है यदि ब्लास्ट हो जाए तब भी उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और ये अवार्ड किसके द्वारा दिया गया है? ये दिया गया है एनएसजी के द्वारा, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के द्वारा दिया गया है। अच्छा, साथ ही में आपको यहाँ पर यह भी जानना चाहिए, आईआईटी कानपुर के एक प्रोफेसर भी हाल ही में न्यूज़ में है, इनका नाम है मुकेश शर्मा। तो इनको क्या किया गया है, जो World Health Organization global air pollution and health technical advisory group है, इसके ऑनररी मेंबर के रूप में इनको अपॉइंट किया गया है। तो दोनों क्योंकि आईआईटी प्रोफेसर से रिलेटेड था तो मैंने एक साथ यहाँ पर आपको बता दिया है, याद रखिएगा। Digital publisher content grievances council के तहत गठित शिकायत निवारण बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option D. So Arjun Kumar Sikri has been appointed as the chairperson of grievance redressal board formed under the digital publisher content grievances council. देखिए जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। तो देखिए एक इंडस्ट्री बॉडी है Internet and Mobile Association of India. तो इसने जो है ये एक digital publisher content grievances council इसका गठन किया था और इसके अंतर्गत आता है ग्रीवेंस रिड्रेसल बोर्ड। तो इसके चेयरपर्सन के रूप में अर्जन कुमार सिकरी को नियुक्त किया है। ये बोर्ड किस लिए बनाया गया था? जैसे आपको पता है कि हाँ, जो फेसबुक है, व्हाट्सएप है, ये अपने ग्रीवेंस ऑफिसर्स रख रहे हैं ताकि अगर आपको कोई भी शिकायत हो तो आप उनसे कांटेक्ट करके बता सकते हैं। तो इसी तरह से जो ये ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हैं, ठीक है, जैसे नेटफ्लिक्स है और बाकी भी आपके हैं, ये अमेजोन के हैं, प्राइम है, तो इन सभी में अगर आपको कोई दिक्कत हो तो आप जो है यहाँ पर बता सकते हैं। जो ये आपका digital publisher content grievances council, इसके तहत जो ग्रीवेंस रिड्रेसल बोर्ड बनाया गया है इसको आप बता सकते हैं। तो इसमें जो है कई कई प्लेटफॉर्म से मेंबर लिए गए हैं, जैसे अमेजन प्राइम वीडियो से भी हैं, इरोस नाउ से भी हैं और फायरवर्क टीवी से भी हैं, हंगामा से भी हैं, कई सारे मेंबर्स इसमें शामिल हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो ये आई ए एम ए आई है इसके चेयरमैन अमित अग्रवाल है, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है।
हेनरी मैरी डोंड्रा को किस देश का प्रधानमंत्री नामित किया गया है? सही आंसर होगा option D. Henri Marie Dondra has been named Central African Republic's prime minister. और ये जो है फर्मिन नगरेबाडा, इनको रिप्लेस करेंगे। सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक की अगर बात करें तो कैपिटल है बंगुई, करेंसी है सेंट्रल अफ्रीकन CFA franc और प्रेसिडेंट है फॉस्टिन अर्चांज तौदेरा। अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेक्षण दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर होगा option D. International day of family remittances is observed on June 16। तो देखिए 16 जून को मनाया जाता है international day of family remittances. Remittance का मतलब क्या होता है? मान लीजिए भारत से कोई व्यक्ति दुबई में कार्य कर रहा है, तो अब वो दुबई से अपने फैमिली में भारत में जो पैसा भेजता है उसको बोलते हैं रेमिटेंस। ये डेफिनेशन आप पढ़ सकते हैं रेमिटेंस की, मालूम होना चाहिए कि रेमिटेंस का मतलब क्या है। Remittance is money send back home by a worker who works in a foreign land. निम्नलिखित में से किसने इस्पात उद्योग में ऊर्जा कुशल समाधान लागू करने के लिए मैकॉन लिमिटेड के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option A. So EESL has partnered with Mecon Limited to implement energy efficient solution in steel industry. तो एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड, ये फुल फॉर्म है EESL का। तो इसने मेकॉन लिमिटेड, जो कि एक PSU है मिनिस्ट्री ऑफ स्टील के तहत, तो इसने जो है स्टील सेक्टर में कोऑपरेशन करने के लिए एक MOU साइन किया है। सिद्धालिंगैया, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस प्रोफेशन से संबंधित थे? सही आंसर होगा ऑप्शन ए। सो देखिए जो ये सिद्धालिंगैया हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया है और ये जो है पोएट रहे हैं, जानते हैं इनके बारे में। तो कन्नड़ पोएट रहे हैं और प्ले राइटर रहे हैं और दलित एक्टिविस्ट रहे हैं। इनका हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया है। और इनकी एक ऑटोबायोग्राफिकल बुक भी है, इसका नाम है ओरू केरी यानी विलेज कॉर्नर। निकोलस माहुत और पियरे ह्यूज हर्बर्ट ने किस टेनिस टूर्नामेंट में पुरुष युगल का खिताब जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So Nicolas Mahut and Pierre Hugues Herbert won men's doubles title in French Open. तो फ्रेंच ओपन में इन्होंने मेंस डबल्स फाइनल जी इन्होंने जीता है और इन्होंने हराया है अलेक्जेंडर बुबलिक और एंड्रे गोलुबेव को। साथ ही जब बात हो रही है यहाँ पर मेंस डबल्स की, तो विमेंस डबल्स किसने जीता है? ये जीता है चेक रिपब्लिक की बारबोरा क्रेसिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा ने। तो दोनों आप याद रखिएगा।
भारत के सर्वश्रेष्ठ बैंकों की सूची में किस बैंक ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option B. So DBS Bank has taken the top position in a list of the best bank in India. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए, world world's best banks list ये फोर्ब्स द्वारा कंपाइल की गई है। किसकी सहायता से? एक मार्केट रिसर्च फर्म है स्टैटिस्टा, इसके पार्टनरशिप में इसने ये लिस्ट जारी की है। तो देखिए, इसमें out of thirty domestic and international banks जो भारत में ऑपरेट कर रहे हैं उन सभी में डीबीएस बैंक लगातार दूसरी बार टॉप पर रहा है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है ये सातवें नंबर पर है। और आपको बता दें कि जो डीबीएस बैंक की जो भारत में जो शाखा है इसके MD and CEO Surojit Som है और इसका हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, जबकि जो इसकी मेन ब्रांच है ये सिंगापुर में है और यहाँ पर इसके सीईओ हैं पीयूष गुप्ता। तो तीनों पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखिएगा। साथ ही फ्रेंड्स, अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं तो देखिए जो डीबीएस बैंक है इसको हाल ही में एशिया मनी द्वारा इंडिया का बेस्ट इंटरनेशनल बैंक 2021 ये टैग दिया गया है, इस तरह से रिकॉग्नाइज किया गया है। साथ ही 2020 में ग्लोबल फाइनेंस द्वारा इसी बैंक को, डीबीएस बैंक को सेफेस्ट बैंक इन एशिया का टैग भी दिया गया था। और ये आप रैंक देख सकते हैं जो ये वर्ल्ड्स के बेस्ट बैंक्स लिस्ट है। तो देखिए भारत की ये रैंक बताई गई है, भारत में जो बैंक है तो डीबीएस बैंक पहले नंबर पर है, सीएसबी बैंक दूसरे नंबर पर है, आईसीआईसीआई बैंक तीसरे नंबर पर है, एचडीएफसी बैंक चौथे नंबर पर है और कोटक महिंद्रा बैंक पांचवें नंबर पर है। किन दो देशों के पास कुल मिलाकर 90% से ज़्यादा वैश्विक परमाणु हथियार हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So Russia and USA together possess over 90% of global nuclear weapons. साथ ही आप ये भी देख सकते हैं China India Pakistan expanding nuclear arsenal, यानी जो चाइना इंडिया और पाकिस्तान है ये अपनी जो परमाणु हथियार हैं इनको बढ़ा रहे हैं। तो देखिए जानते हैं इसके बारे में। रिपोर्ट का नाम है Stockholm International Peace Research Institute year book 2021। तो देखिए जो नाइन न्यूक्लियर आर्म्ड स्टेट्स हैं, US, Russia, UK, France, China, India, Pakistan, Israel and North Korea, ये जो है इन्हीं के पास तेरह हज़ार अस्सी न्यूक्लियर वेपन्स हैं अगर हम 2021 की बात करें। साथ ही इसका अगर 90% केवल रशिया और यूएसए के पास है तो आप देख सकते हैं जितने भी ग्लोबली न्यूक्लियर वेपन्स हैं तो उसका 90% रशिया और चाइना के पास है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए, इसमें यह भी बताया गया है कि इंडिया के पास 156 न्यूक्लियर वारहेड्स हैं यानी न्यूक्लियर वेपन्स हैं और पाकिस्तान के पास 165 हैं, जबकि चाइना के पास 350 हैं। और आपको ये भी जानना चाहिए जो ये शिपरी है Stockholm international international Peace Research Institute, इसका हेडक्वार्टर्स स्टॉकहोम स्वीडन में है।
किस बैंक ने इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस और आईआईएफएल होम फाइनेंस के साथ सह ऋण साझेदारी की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So Central Bank of India has announced co lending partnership with Indiabulls Housing Finance and IIFL Home Finance. देखिए पहले तो ये जान लीजिए को लेंडिंग का मतलब क्या है, पहले भी आपको हमने बताया था। को लेंडिंग का मतलब होता है, मान लीजिए आपको एक लाख रुपए का लोन चाहिए तो अस्सी हज़ार का लोन आपको बैंक दे देगा और बीस हज़ार का लोन लोन आपको जो एनबीएफसी है, जो भी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है, वो प्रोवाइड करा देगी। तो इस तरह का पहले ही एक एग्रीमेंट साइन रहता है बैंक और एनबीएफसी के द्वारा, उसके तहत इस तरह से लोन प्रोवाइड करा जाता है। लेकिन ये लोन केवल प्रायोरिटी सेक्टर जो बोरोवर्स हैं उन्हीं को प्रोवाइड कराया जाता है। यानी प्रायोरिटी सेक्टर मतलब जैसे कि एजुकेशन के लिए लोन चाहिए, हाउसिंग के लिए चाहिए, एमएसएमईज़ के लिए चाहिए, या एग्रीकल्चर के लिए चाहिए, या रिन्यूएबल एनर्जी के लिए चाहिए, तो उन्हीं सेक्टर के लिए लोन प्रोवाइड कराया जाता है। साथ ही आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि इस तरह की सुविधा जो एक को लेंडिंग की जो पार्टनरशिप है, ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किस साल अनाउंस की थी, तो ये नवंबर 2020 में अनाउंस की थी। बात करें सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की, तो इसके एमडी एंड सीईओ है मातम वेंकटा राव और हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। बांग्लादेश के बल्लेबाज मुशफिकुर रहीम और किस देश की हरफन मौला खिलाड़ी कैथरीन ब्रायस को मई 2021 के लिए ICC players of the month नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा ऑप्शन बी। सो क्रिकेट की यहाँ पर बात हो रही है। Bangladesh batsman Mushfiqur Rahim and Scotland's allrounder Kathryn Bryce have been named the ICC players of the month for May 2021। तो मई 2021 में सबसे जो बेहतरीन खिलाड़ी पुरुषों में रहे ये बांग्लादेश के मुशफिकुर रहीम रहे और जो महिलाओं में रही है कैथरीन ब्राइस, ये स्कॉटलैंड की हैं। तो आपको मालूम होगा आईसीसी अब जो है हर महीने इस तरह से मेल और फीमेल दोनों प्लेयर्स को चयनित करती है। नीति आयोग द्वारा किन दो जिलों का चयन किया गया है जहां करीब वन बिलियन पौधे लगाने की पायलट परियोजना शुरू की जाएगी? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option A. So Ranchi and Moga districts have been selected by Niti Aayog where pilot project of planting close to one billion saplings would be started. Pilot project का मतलब होता है जब आप किसी प्रोजेक्ट को शुरू करना चाहते हैं, मान लीजिए कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है उसको आप शुरू करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप उसको छोटे स्तर पर शुरू करते हैं ताकि आपको पता चल जाए उसमें क्या खामियां हैं, किस तरह से उसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है या उसमें क्या सुधार की ज़रूरत है। एक साथ ही हम उसको जो है पैन इंडिया यानी पूरे भारत में एक साथ ही उसको लॉन्च नहीं करते हैं, पहले हम छोटे रूप में उसको जो है शुरू करते हैं। तो ये यहाँ पर है। देखिए नीति आयोग क्या कर रही है, नीति आयोग जितने भी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं इनमें वन बिलियन सैपलिंग्स ये लगाएगी, ठीक है, वन बिलियन पौधे लगाएगी। तो इसके लिए इसने पायलट बेसिस पर जो मैंने आपको बताया कि प्रयोग के तौर पर मोगा डिस्ट्रिक्ट जो पंजाब में है और रांची डिस्ट्रिक्ट जो झारखंड में है, यहाँ से शुरुआत की है।
और आपको बता दें जो भी 112 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं नीति आयोग के, यहाँ पर ये सब में लगाए जाएंगे और फेज्ड मैनर में लगाए जाएंगे। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ये जनवरी 2018 में नीति आयोग द्वारा शुरू किया गया था। एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स यानी इस तरह की डिस्ट्रिक्ट जो कि अंडर डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट हैं, जहाँ पर इतना विकास नहीं हुआ है, तो वहाँ पर रहने की सुविधा और काम की सुविधा, इन सभी को काफ़ी आसान बनाना, ठीक है, वहाँ की जो ज़िंदगी है उसको काफ़ी सरल बनाना, अच्छी बनाना, ये नीति आयोग का मकसद है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड। तो कई तरह की स्कीम्स इसके लिए ये लॉन्च करता रहता है। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी ट्राई ने एक TV channel selectors web portal launch किया है। आपको बताना है ट्राई के अध्यक्ष कौन है या चेयरमैन कौन है। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option B. The telecom regulatory authority of India TRAI launched a TV channel selector web portal. नाम याद रखिएगा, TV channel selector web portal. So P D Vaghela is the current chairman of TRAI. देखिए जो telecom regulatory authority of India है, इसने टीवी चैनल सेलेक्टर इस नाम का एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। क्यों किया है? क्योंकि इसी तरह का एक इसने ऐप भी लॉन्च की हुई है, लेकिन जिन लोगों के पास एंड्रॉयड फ़ोन्स नहीं है वो उस ऐप को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए ट्राई ने एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है टीवी चैनल सेलेक्टर। तो इसका फ़ायदा क्या होगा, जो भी, जो भी उपभोक्ता हैं वो अपने केबल के बारे में जानकारी ले सकते हैं, उन्होंने कौन-कौन से चैनल सब्सक्राइब किए हुए हैं और उनकी लिस्ट देख सकते हैं। साथ ही जो केबल ऑपरेटर्स के बारे में भी आप इसमें जान सकते हैं, मतलब केबल ऑपरेटर्स द्वारा कौन-कौन से चैनल आपके एक्टिवेट किए गए हैं इसके बारे में जान सकते हैं। साथ ही आपका जो भी मन है उसी हिसाब से आप चैनल बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं। तो ये इसका फ़ायदा रहेगा TV channel selector web portal का। ट्राई की बात करें तो इसके चेयरपर्सन पी डी वघेला हैं, ये मैंने आपको बता ही दिया है, और हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। धन प्रबंधन समाधान प्रदान करने के लिए किस बैंक ने फिटसम के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option A. So Indian Bank has partnered with Fisdom to offer wealth management solution. जानते हैं इसके बारे में। देखिए इंडियन बैंक ने फिस्डम, जो कि एक वेल्थ टेक कंपनी है, इसके साथ wealth management products and services के लिए एक जो है पार्टनरशिप की है। यानी कि जो फिस्डम है ये अपने wealth management products and services जो इंडियन बैंक के कस्टमर्स हैं उनको ऑफर करेगा। वेल्थ मैनेजमेंट प्रोडक्ट्स का मतलब हो गया जैसे म्यूचुअल फंड्स हो गए और आपकी फिक्स्ड डिपॉजिट हो गया, बिजनेस इंश्योरेंस हो गया, ट्रैवल इंश्योरेंस हो गया। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं इनको बोलते हैं वेल्थ मैनेजमेंट प्रोडक्ट्स। यानी आपके पास जो वेल्थ है उसको सही तरह से किस तरह से लगाया जाए तो उसकी सुविधा ये प्रोवाइड कराता है। एक तरह से आप म्यूचुअल फंड भी इसको समझ सकते हैं। साथ ही इंडियन बैंक की अगर बात करें तो एम डी एंड सी ओ है पद्मजा चुंदुरु और हेडक्वार्टर्स चेन्नई तमिलनाडु में है।
साथ ही हाल ही में हमने क्या पढ़ा था इंडियन बैंक से रिलेटेड, हमने पढ़ा था कि जो ये हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म है प्रैक्टो, इसने इंडियन बैंक के साथ एक पार्टनरशिप की है जिसके तहत ये अपने जो हेल्थ प्लान है वो इंडियन बैंक के कस्टमर्स को प्रोवाइड कराएगा। और आपको बता दें जो ये प्रैक्टो है, यहाँ पर आप डॉक्टर से ऑनलाइन कंसल्टेशन कर सकते हैं, प्रिस्क्रिप्शन, डिजिटल प्रिस्क्रिप्शन जो है यहाँ पर डॉक्टर्स आपको दे देते हैं। ब्रिगेडियर रघुबीर सिंह राजावत, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस प्रकार, किस पुरस्कार के प्राप्तकर्ता थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D, brigadier Raghubir Singh Rajawat, who passed away recently was the recipient of Mahavir Chakra. जानते हैं इनके बारे में। देखिए 1965 का इंडो पाक वॉर हो, इसके लिए इन्होंने महावीर चक्र इनको भारत सरकार द्वारा प्रोवाइड कराया गया था, ब्रिगेडियर रघुबीर सिंह। साथ ही इन्होंने जो सेकंड वर्ल्ड वॉर के दौरान जो बर्मा कैंपेन है इसमें भी पार्टिसिपेट किया। उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में जो कश्मीर ऑपरेशन था उसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया और 1971 का जो बांग्लादेश लिबरेशन कैंपेन था इसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया। सैटिन क्रेडिट केयर नेटवर्क ने किस बैंकिंग पार्टनर की मदद से यूपीआई ऑटो पे पेश किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So Satin Credit Care Network has introduced UPI auto pay with the help of HSBC India as its banking partner. तो जानते हैं इसके बारे में। देखिए ये माइक्रो फाइनेंस कंपनी है सैटिन क्रेडिट केयर नेटवर्क, तो इसने जो है यूपीआई ऑटो पे इसको लॉन्च किया है किसके साथ मिलकर, एनपीसीआई और बैंकिंग पार्टनर के रूप में इसने चुना है एचएसबीसी इंडिया को। और देखिए इस तरह की सुविधा प्रोवाइड कराने वाला ये पहली माइक्रो फाइनेंस कंपनी है। इसके तहत क्या होगा, अब ऑटो यूपीआई ऑटो पे के तहत जो कस्टमर्स हैं इसके, वो अपनी जो लोन की ईएमआई है, उस ईएमआई जो होते हैं उसको यूपीआई प्लेटफॉर्म से ही जो है पे कर सकते हैं। तो इस तरह की सुविधा प्रोवाइड कराने वाला ये पहला माइक्रो फाइनेंस कंपनी है। एचएसबीसी बैंक इंडिया की अगर बात करें तो इसके सीईओ हितेंद्र दवे हैं। हाल ही में इनकी अपॉइंटमेंट हुई है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, याद रखिएगा। और इसका हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। हम बात करें एचएसबीसी बैंक इंडिया की। विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So World Day to combat desertification and drought is observed on June 17। Desertification, desertification का मतलब होता है आ, मतलब इस तरह की भूमि जहाँ पर कुछ भी प्रोड्यूस नहीं किया किया जा सकता, ठीक है, प्रोड्यूस करने की क्षमता जो है अपनी उसमें नहीं रहती है। और साथ ही इसका जो थीम रहा है 2021 में, ये रहा है restoration land recovery, we build back better with healthy land.
साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि हाल ही में भारत ने जो है 2030 तक एक जो अपना लक्ष्य रखा है वो ये रखा है कि जो भी मान माफ़ कीजिएगा, डिग्रेडेड लैंड के बारे में मैं आपको बता रहा था। डिग्रेडेड लैंड मतलब कि इस तरह की लैंड जो जिसमें कि कुछ भी प्रोड्यूस नहीं हो सकता, जो अपनी उसकी जो प्रोडक्टिविटी कैपेसिटी है वो पूरी तरह से लॉस्ट हो चुकी होती है, उसको बोलते हैं डिग्रेडेड लैंड। तो इंडिया ने हाल ही में ये कहा है कि ये 2.6 करोड़ हेक् 2.6 करोड़ हेक्टेयर्स की जो डिग्रेडेड लैंड है इसको फिर से रिस्टोर करेगा, यानी फिर को फिर से इसको जो है उपजाऊ भूमि बनाएगा। ये भारत ने लक्ष्य रखा है 2030 तक। तो इस तरह के टारगेट भी पूछ ले जाते हैं, इसको आप याद रखिएगा। और हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ही इस बात को जो है फिर से रिपीट किया था, तो इसलिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। विश्व समुद्री कछुआ दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option D, World Sea Turtle Day is celebrated on June 16। So June 16 को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि father of sea turtle biology तो इस नाम से जाना जाता है डॉक्टर आर्ची कार को, और इन्हीं की बर्थ एनिवर्सरी इस दिन मनाई जाती है जून 16 को, तो इसी के उपलक्ष्य में वर्ल्ड सी टर्टल डे मनाया जाता है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो वर्ल्ड सी टर्टल है इसको जो है आप जो IUCN की जो लिस्ट है इसमें इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। ठीक है, सी टर्टल को इंडेंजर्ड लिस्ट में रखा गया है। भारत में जीनस पायरोस्ट्रिया का पहला रिकॉर्ड पायरोस्ट्रिया लालजी अंडमान द्वीप समूह में खोजा गया। पायरोस्ट्रिया लालजी किसकी प्रजाति है? फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। इस तरह से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है और फिर ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया है, कुछ आइडिया नहीं मिल पाता है। तो ये काफ़ी चर्चा में रहा है, इसलिए यहाँ पर लिया गया है क्वेश्चन। आंसर देखते हैं, समझेंगे इस क्वेश्चन को क्या मतलब है। आंसर है इसका बी। देखिए, Pyrostria lalji, the first record of the genus Pyrostria in India was discovered in the Andaman Islands. So Pyrostria lalji is a species of tree और प्लांट। जानते हैं इसके बारे में। देखिए, कॉफ़ी फैमिली के जीनस से संबंधित 15 मीटर ऊंचा पेड़ हाल ही में अंडमान द्वीप समूह में खोजा गया है। किसके द्वारा? भारत और थाईलैंड के रिसर्चर्स द्वारा। तो ये आपको जानना चाहिए। और आपको बता दें कि ये जो पायरोस्ट्रिया लालजी है, ये जो है पायरोस्ट्रिया जीनस, इसकी एक प्रजाति है और ये लालजी सिंह के नाम पर इसका नाम रखा गया है, पायरोस्ट्रिया लालजी। लालजी सिंह कौन थे? ये Andaman and Nicobar regional centre यहाँ के जॉइंट डायरेक्टर हैं।
और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो ये जो ये प्लांट है पारोस्ट्रिया, ये मेडागास्कर में जो है पाया जाता है और इसको आईयूसीएन की क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में रखा गया है। एलपीजीए मेडीहिल चैंपियनशिप किसने जीती है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर होगा option C. So Matilda Castren won the LPGA Mediheal championship. तो यहाँ पर बात हो रही है गोल्फ की, तो गोल्फ टूर्नामेंट है ये और वीमेंस प्रोफेशनल गोल्फ टूर्नामेंट होता है, महिलाओं के लिए होता है ये। तो इसको जो है फिनलैंड की मैटिल्डा कास्टर्न इन्होंने जीता है। निम्नलिखित में से किसने वर्जिन एटलांटिक के साथ अपनी 17 साल लंबी साझेदारी का विस्तार किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर होगा option A. So TCS has expanded its 17 year long partnership with Virgin Atlantic. Virgin Atlantic आप जानते हैं कि एक एयरलाइन ग्रुप है ब्रिटेन का, ठीक है, ब्रिटिश एयरलाइन है। तो इसके साथ टीसीएस ने अपनी जो 17 ईयर लॉन्ग पार्टनरशिप है इसको एक्सपांड किया है और इसके तहत जो भी ऑपरेशनल मैनेजमेंट और डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन है जो इस एयरलाइन का, वो टीसीएस द्वारा करा, कराया जाता है। और साथ ही इसमें जो भी एयरलाइन का end to end technology operation है, ये भी जो एम्प्लॉयज़ हैं टीसीएस के और वर्जिन एटलांटिक के मिलकर इस सभी को जो है करते हैं। वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So in the World Giving Index 2021 India's rank is fourteenth. जानते हैं इसके बारे में। देखिए चौदहवां नंबर है भारत का वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में और ये जो सर्वे है ये रिलीज़ किया गया है चैरिटीज़ एड फाउंडेशन CAF के द्वारा, ठीक है, CAF के द्वारा। Current Affairs Funda भी आप इसको कह सकते हैं। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए इसके तहत क्या कहा गया, according to the index 61% of Indians help strangers. 61% Indians ने जो है स्ट्रेंजर्स की हेल्प की है, 34% ने वॉलंटियर किया है और 36% ने मनी डोनेट की है। और साथ ही इस रिपोर्ट में ये भी क्या कहा गया है कि जो भारत है वो अब दुनिया के शीर्ष 20 सबसे उदार यानी जेनरस देशों में से चौदहवें नंबर पर है। और इसने ये भी कहा है कोविड नाइन्टीन महामारी ने वर्ल्ड में जो दान देने का चलन है उसको और भी बढ़ा दिया है, जो कि सही बात भी है। साथ ही इसमें जो है इंडोनेशिया पहले नंबर पर है और उसके बाद केन्या दूसरे नंबर पर है। निम्नलिखित में से किसने ऑनलाइन बाल शोषण को रोकने के लिए report it don't share it पहल शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Facebook has launched report it don't share it initiative to prevent online child abuse.
और ये जो इनिशिएटिव है ये फेसबुक ने आरंभ इंडिया और साइबर पीस फाउंडेशन और अर्पण इन सभी एनजीओज़ के साथ मिलकर किया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो फेसबुक है इसके सीईओ मार्क जुकेरबर्ग हैं, हेडक्वार्टर्स यूनाइटेड स्टेट्स में है। फेसबुक हाल ही में किन वजह से न्यूज़ में रहा है, तो हमने पढ़ा था कि फेसबुक ने मार्ने लेविन इनको first chief business officer appoint किया है। साथ ही स्फूर्ति प्रिया इनको फेसबुक ने भारत में ग्रीवेंस ऑफिसर इसको नियुक्त किया है। कौन सा राज्य वैदिक शिक्षा संस्कार बोर्ड की स्थापना करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Rajasthan will set up a Vedic Shiksha Sanskar board. जानते हैं इसके बारे में, तो देखिए Rajasthan government will soon set up a Vedic Shiksha Sanskar board. तो इसमें छात्रों को सिखाएंगे कि वैदिक शिक्षा विज्ञान और योग से कैसे जुड़ी है। राजस्थान के बारे में आपको जानना चाहिए कि चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत हैं, गवर्नर कलराज मिश्र हैं और कैपिटल जयपुर है। अगर हम राजस्थान से जुड़े कुछ स्टैटिक फैक्ट्स की बात करें जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आपको जानना चाहिए कि एरिया वाइज राजस्थान भारत का सबसे लार्जेस्ट स्टेट है। साथ ही एल्बर्ट हॉल म्यूजियम ये जयपुर राजस्थान में है, ये SSC में पूछा जा चुका है इसलिए याद रखिएगा। साथ ही कलीबंगन एंड बलथल ये दोनों ही देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो अवशेष हैं यहाँ पर मौजूद हैं। Dilwara temples, Mount Abu, Keoladeo national park, Ranthambore national park, Sariska tiger reserve, Mukundra hills tiger reserve, Sorsan wild life sanctuary, Van Vihar sanctuary और वन विहार नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है और कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो ये सभी राजस्थान में है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए Gangaur festival, Pushkar fair, Chandraprabha fair, Bundi festival और सारस मेला ये भी राजस्थान में आयोजित किए जाते हैं। और सवाई मानसिंह स्टेडियम ये जयपुर में है और बारकतुल्ला खान स्टेडियम ये जोधपुर में है। आगे बढ़ते हैं। कौन सा bank national asset reconstruction company limited यानी NARCL का प्रमुख प्रायोजक होगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। तो देखिए केनरा बैंक जो है ये जो national asset reconstruction company limited जिसे बैड बैंक भी कहा गया है, तो इसमें 12% स्टेक जो है केनरा बैंक के रहेंगे, इसलिए ये जो है लीड स्पॉन्सर इसमें रहेगा। फ्रेंड्स यहाँ पर समझेंगे कि बैड बैंक का मतलब क्या है। देखिए पहले तो ये जानिए कि एनपीए क्या है। देखिए जो भी बैंक के एनपीए होते हैं यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट का मतलब क्या होता है, इस तरह का एसेट जिससे बैंक की कोई इनकम ना हो रही हो। तो बैंक ने जो लोन दिए होते हैं, मान लीजिए नब्बे दिन तक बैंक बैंक को जो है उस लोन का प्रिंसिपल या फिर जो इंटरेस्ट उस पर आता है वो भुगतान नहीं किया गया है बोरोवर द्वारा, तो उसको बोला जाता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट। इसमें भी फिर आगे ये बढ़ जाता है, जैसे सब स्टैंडर्ड एसेट्स बन जाता है, फिर डाउटफुल एसेट्स बन जाते हैं और लॉस एसेट्स बन जाते हैं। तो आप जनरली समझ गए कि नॉन परफॉर्मिंग का मतलब होता है इस तरह का एसेट, इस तरह का संपत्ति जिस पे बैंक को इनकम होनी बंद हो चुकी हो, उसको बोलते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो अब देखिए ये बैड बैंक क्या करेगा। अब जो बैंक है, बैंक जब किसी बोरोवर से लोन रिकवरी करते हैं तो कई तरह के जो है प्रोसेस बने होते हैं, जैसे सरफेसी एक्ट आपने पढ़ा है, डीआरटी यानी debt recovery tribunal, DRAT debt recovery appellate tribunal, तो इन सभी से होकर गुजरना पड़ता है। अब बैंक क्या करेंगे, अब जो ये national asset reconstruction company limited NARCL बन गया है, तो अब बैंक जो है अपना जितना भी एनपीए है वो इसको दे देंगे, इस कंपनी को सौंप देंगे। अब जो बाकी का काम होगा, जो पहले बैंक किया करती थी बोरोवर से पैसा वापस लेने के लिए जो भी काम बैंक करते थे, अब वो काम ये national asset reconstruction company limited करेगी। यानी बैंक का क्या हो गया, बैंक ने अपना जो है जो जो बैंक के पास नॉन परफॉर्मिंग एसेट है वो इस कंपनी को दे दिया। लेकिन कैसे दिया है, मान लीजिए सौ करोड़ का एनपीए था किसी बैंक के पास, तो वो सौ करोड़ का NPA national asset reconstruction company limited को दे दिया। तो इसके बदले जो national asset reconstruction company limited है वो उसको जो है कुछ डिस्काउंट पर जो है उसको वापस पैसे देगा। यानी 100 करोड़ का एनपीए है तो ये नहीं कि नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी उसको 100 करोड़ दे देगा, अभी तक तो इनकी कोई इनकम भी नहीं हुई है, अभी तक तो इन्होंने उसकी रिकवरी भी नहीं की है। केवल इस तरह से हो सकता है कि 40 करोड़ रुपए बैंक को वापस मिल जाएँ। ठीक है, तो बैंक को कुछ ना कुछ तो यहाँ पर पैसे मिल रहे हैं और इस पैसे को फिर आगे वो अब लोन देने के लिए काम में ले जा सकते हैं। तो एक तरह से बैंक के लिए आईसीयू का काम करेगा national asset reconstruction company limited. ठीक है, आई होप आप समझ गए होंगे। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो केनरा बैंक है इसके एमडी एंड सीईओ हैं लिंगम वेंकट प्रभाकर, हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है। किस आईआईटी ने ब्रिक्स नेटवर्क विश्वविद्यालयों के सम्मेलन की मेजबानी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So IIT Bombay hosted a conference of BRICS network universities. और ब्रिक्स आप जानते हैं Brazil, Russia, India, China and South Africa, तो इन सभी की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं इनकी एक तीन दिन की वर्चुअल कॉन्फ्रेंस आईआईटी बॉम्बे ने होस्ट की है। साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि इस कॉन्फ्रेंस का थीम रहा है इलेक्ट्रिक मोबिलिटी, और इस कॉन्फ्रेंस में जो चीफ गेस्ट रहे हैं ये रहे हैं Nitin Gadkari. Nitin Gadkari ministry of MSME है और minister minister of road transport and highways भी यही हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो थर्टीन्थ ब्रिक्स समिट है 2021 की, ये भारत होस्ट करेगा और इसका थीम भी आपको जानना चाहिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है, BRICS at fifteen intra BRICS cooperation for continuity, consolidation and consensus.
और हाल ही में आईआईटी बॉम्बे किस लिए न्यूज़ में था? क्योंकि आईआईटी बॉम्बे ने Koita centre for digital health इसको लॉन्च किया है। तमिलनाडु में चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के लिए कौन सा बैंक चार सौ चौरासी मिलियन यूएस डॉलर का ऋण प्रदान करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So Asian Development Bank will provide a 484 million US dollar loan for Chennai Kanyakumari industrial corridor in Tamil Nadu. तो देखिए 484 मिलियन यूएस डॉलर का लोन प्रोवाइड करेगा एशियन डेवलपमेंट किसके लिए? चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर जो कि तमिलनाडु में है, इसके लिए। कितने रुपए का बैठा है ये? 3500 करोड़ रुपए का एक टोटल लोन बैठा है। आपको जानना चाहिए जो ये चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है ये ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर का एक हिस्सा है। देखिए जान लेते हैं कि कौन-कौन से इंडस्ट्रियल कॉरिडोर भारत में बनने जा रहे हैं। इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का मतलब होता है कि वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कराना, ठीक है, यानी कि एक आपका पूरा एक कॉरिडोर बन गया, एक तरह की रोड बन गई, या फिर तो वहाँ पर जो है एक infrastructure, high class infrastructure provide कराना, जैसे वहाँ पर अच्छी रोड्स और रेलवे कनेक्टिविटी हो, पोर्ट्स की कनेक्टिविटी हो, एयरपोर्ट्स की कनेक्टिविटी हो, लॉजिस्टिक एंड नॉलेज पार्क वहाँ पर बने हो, इस तरह के जो, इस तरह का जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप किया जाएगा उसको बोलते हैं ये इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। तो देखिए दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर ये सबसे पहला रहेगा, ये आप याद रखिएगा। Chennai Bengaluru industrial corridor, Amritsar Kolkata industrial corridor, और फिर है ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो इसका हिस्सा है, इसका पार्ट वन में वाइजैग चेन्नई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनेगा, और जो हमने अभी पढ़ रहे हैं चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, ये भी इसी का हिस्सा है, ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर का। साथ ही Bengaluru Mumbai industrial corridor, Udhna Palsana industrial corridor, Hyderabad Warangal, Hyderabad Nagpur industrial corridor और हैदराबाद बेंगलुरु इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर्स मनीला या मंदलुयांग फिलीपींस में है और इसके प्रेसिडेंट हैं मासात्सुगु असाकावा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, मालविका बंसोद किस खेल से जुड़ी हुई है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option C. So Malvika Bansod is associated with badminton. तो देखिए किस लिए न्यूज़ में है, जो मालविका हैं इन्होंने राशेल दरागा जो आयरलैंड की, इनको हराकर RSL Lithuanian international badminton tournament जीता है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, इसको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से किसने गेलफेंड चैलेंज शतरंज का खिताब जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option B. So D Gukesh won the Gelfand challenge chess title.
और जी गुकेश का मतलब है इनका जो डी है इनका नाम है दोमाराजू गुकेश। तो इन्होंने फिफ्टीन थाउजेंड यूएस डॉलर का गेलफेंड चैलेंज चेस टाइटल जीता है। दोनों ही क्वेश्चन फ्रेंड्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इससे पहले वाला भी और ये भी। साथ ही आपको बता दें जो डी गुकेश हैं ये इंडिया के यंगेस्ट जो है ग्रैंड मास्टर हैं और फिलहाल यानी जो आज के समय में जो खेल रहे हैं सभी उन उसमें भी ये यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर हैं वर्ल्ड के, और अब तक के यानी शुरू से लेके अब तक के ये सेकंड यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर हैं। तो ये आप याद रखिएगा, फिलहाल जो आज के टाइम में जो खेल रहे हैं उनमें यंगेस्ट हैं और अब तक के जो है सेकंड यंगेस्ट हैं। अरब इंडिया एनर्जी फोरम का पहला संस्करण भारत और किस देश की सह अध्यक्षता में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So the first edition of the Arab India Energy Forum was held under the co-chairship of India and Morocco. और आपको जानना चाहिए कि ये जो अरब इंडिया एनर्जी फोरम है, सबसे पहली बात तो ये है कि ये फर्स्ट एडिशन है। क्वेश्चन इस तरह से ही पूछ लेते हैं कि कौन सा एडिशन लॉन्च किया गया है, ठीक है, तो याद रखिएगा फर्स्ट एडिशन है और सेकंड एडिशन 2023 में इसका जो है <clears throat> किया जाएगा, आयोजित किया जाएगा। मोरक्को की बात करें तो कैपिटल रबात है और करेंसी है मोरक्कन दिरहम। ट्यूनीशिया गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option D. So Ngulkham Jathom Gangte has been appointed as the next ambassador of India to the Republic of Tunisia. तो ट्यूनीशिया में इनको एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो ट्यूनीशिया है इसकी कैपिटल ट्यूनिस है, करेंसी है इसकी ट्यूनीशियन दिनार। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, वापस चलते हैं थोड़ा सा। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर gritty Gukesh wins Gelfand challenge. जो फ्रेंड्स एक ग्रीटी शब्द है ये एग्जाम में पूछा जाता है, इसके सिनोनिम्स पूछ ले जाते हैं, तो आप याद रखिएगा ग्रीटी का मतलब होता है करेजियस, ब्रेव, बोल्ड, डिटरमाइंड। तो इस तरह से ये शब्द आपको जानने चाहिए। जो भी ये इंग्लिश न्यूज़पेपर में जो हेड जो हेडलाइंस में कई सारे ऐसे शब्द होते हैं जो डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछ ले जाते हैं, तो इसलिए आप इसको ध्यान रखिएगा ग्रीटी। इसलिए मैंने आपको बताना यहाँ पर सही समझा, ग्रीटी का मतलब होता है करेजियस, ब्रेव, बोल्ड, डिटरमाइंड। खुद से भी आप सर्च कीजिएगा और अलग अलग सेंटेंस इसके आप देखिएगा। फिर से अपने क्वेश्चन पर आते हैं।
यूरोप में सबसे बड़े डिजिटल और स्टार्टअप कार्यक्रमों में से एक वीवा टेक हर साल किस शहर में आयोजित किया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So Viva Tech, one of the largest digital and startup events in Europe, is held every year in Paris. तो देखिए किस लिए ये क्वेश्चन लिया गया है, क्योंकि जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, इन्होंने इस वीवा टेक ये जो समिट है इसमें जो है इस, इसको एड्रेस किया है, इसको संबोधित किया है और ये फिफ्थ एडिशन रहा है इसका। और ये जो है एक डिजिटल एंड स्टार्टअप इवेंट होता है और यूरोप के one of the largest digital and startup events में से एक है और पेरिस फ्रांस में ये हर साल आयोजित किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So Satya Nadella has been appointed as the new chairman of Microsoft. तो देखिए माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ तो हैं ही और अब इनको चेयरमैन भी बना दिया गया है। किसे रिप्लेस किया है या किसे सक्सीड कर रहे हैं? जॉन थॉम्पसन को कर रहे हैं। तो ये भी आपके लिए जानना चाहिए किसे कर रहे हैं, जॉन थॉम्पसन। माइक्रोसॉफ्ट की अगर हम बात करें तो इसके फाउंडर्स रहे हैं बिल गेट्स और पॉल एलन। सीईओ सत्या नडेला ही हैं और हेडक्वार्टर्स है यूनाइटेड स्टेट्स में। माइक्रोसॉफ्ट किस किस किन किन कारणों से हाल ही में न्यूज़ में था, जो कि हमने MCQs फॉर्मेट में भी देखे हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट ने जो है अपना जो है अपना पहला Asia Pacific cyber security council इसको लॉन्च किया है। साथ ही आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ पार्टनरिंग की है, किस लिए? To automate audits of service calls. साथ ही सीबीएसई ने भी माइक्रोसॉफ्ट के साथ पार्टनरशिप की है, किस लिए? स्कूल्स में कोडिंग एंड डेटा साइंस इनको इंट्रोड्यूस करने के लिए। तो तीनों पॉइंट्स आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। किस लघु वित्त बैंक ने असेवित और कम सेवा वाले क्षेत्रों में डिजिटल बैंकिंग अनुभव प्रदान करने के लिए मो इंगेज के साथ सहयोग किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option C. So Ujjivan Small Finance Bank has collaborated with MoEngage to provide digital banking experiences in the unserved and underserved regions. तो देखिए जो जो इस तरह के रीजन हैं भारत में जो अच्छे से जो जहाँ पर बैंकिंग सर्विसेज सही से नहीं पहुँच पाई हैं, तो वहाँ पर इन सर्विसेज को पहुँचाने के लिए, वहाँ पर अपने कस्टमर्स जो है जोड़ने के लिए उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने ये जो कस्टमर इंगेजमेंट प्लेटफॉर्म है ये यूनाइटेड स्टेट्स का है मो इंगेज, इसके साथ पार्टनरशिप की है। यानी कि ये मार्केटिंग फर्म है, किस तरह से मार्केटिंग की जाए अपने प्रोडक्ट्स की, तो उसमें यह जो है हेल्प करती है। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करें तो हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है। MD and CEO Nitin Chugh हैं और इसकी टैगलाइन है बिल्ड अ बेटर लाइफ।
निम्नलिखित में से किसने ऊर्जा परियोजनाओं के विकास के लिए राष्ट्रीय पवन ऊर्जा संस्थान के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So SJVN has signed an MOU with National Institute of Wind Energy for development of energy projects. तो देखिए SJVN ये एक मिनी रत्न जो है पावर PSU है, तो इसने National Institute of Wind Energy के साथ एक MOU साइन किया है। किस लिए? जो भी SJVN के जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं उसमें टेक्निकल कंसल्टेंसी सर्विसेज प्रोवाइड कराने के लिए। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो National Institute of Wind Energy है ये चेन्नई तमिलनाडु में है, और जो SJVN है इसका हेडक्वार्टर्स या आप इसका कॉरपोरेट ऑफिस समझ सकते हैं ये शिमला हिमाचल प्रदेश में है। और हाल ही में SJVN ने न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के साथ भी जो है 150 मेगावाट सोलर पावर का एक टाई अप किया है। Sustainable gastronomy day is observed on which day? Options आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So sustainable gastronomy day is observed on June 18, तो 18 जून को ये मनाया जाता है। गैस्ट्रोनॉमी का मतलब होता है study of food and culture, या फिर आप कह सकते हैं style of cooking from a particular region, किसी मुख्य जगह की किसी पर्टिकुलर रीजन का जो कुकिंग स्टाइल है उसको जानना, या फिर लोकल फूड के बारे में जानना, ठीक है, तो उसको बोलते हैं गैस्ट्रोनॉमी। सस्टेनेबल मतलब वही कि इस तरह से हम किसी चीज़ को उपयोग में लाएं कि वो आगे तक चल सके, आगे वाली पीढ़ी तक चल सके। तो 18 जून को ये मनाया जाता है, यूनाइटेड नेशंस का डे है इसलिए इम्पोर्टेंट है। भारत और किस देश ने पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So India and Bhutan have signed an MOU for developing cooperation in the areas of environment. So पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग के लिए इंडिया और भूटान ने MOU साइन किया है। भूटान की अगर हम बात करें तो भूटान की कैपिटल थिम्पू है, करेंसी है नुगुल्ट्रम, ऑफिशियल लैंग्वेज है यहाँ की जोंखा, ये आप याद रखिएगा जोंखा, ये भूटान की ऑफिशियल लैंग्वेज है। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं लोते शेरिंग, और यहाँ के जो हेड हैं, जो कंट्री हेड हैं जिन्हें बोलते हैं द्रुक ग्यालपो, इनका नाम है जिग्मे केशर नामग्याल वांगचुक। देखिए जो भी हमारे पड़ोसी देश हैं इनके बारे में हमें जानकारी रखनी चाहिए, एग्जाम में यहीं से क्वेश्चंस पूछते जाते हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि भूटान को द्रुकयुल इस नाम से भी जाना जाता है, जिसका मतलब होता है the land of the thunder dragon. कई बार एग्जाम में पूछा जा सक जा चुका है कि किस कंट्री को the land of the thunder dragon के नाम से जाना जाता है, तो सही आंसर होगा भूटान।
साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए रॉयल मानस नेशनल पार्क ये भूटान में है और मानस नेशनल पार्क कहाँ पर है? आसाम में। तो याद रखिएगा रॉयल मानस नेशनल पार्क भूटान में है। और यहाँ पर पारो इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है, काफ़ी फेमस इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। देखिए पायो, पारो एयरपोर्ट जो है काफ़ी फेमस इसलिए है क्योंकि यहाँ पर लैंडिंग और टेक ऑफ करना काफ़ी टफ है, क्योंकि काफ़ी हाई माउंटेन से घिरा हुआ है। और ये मानिए कि केवल 20 या 21 ही सर्टिफाइड पायलट्स हैं जिन्हें यहाँ पर, अ, जो है, अ, लैंड करने की अनुमति है। तो आप वीडियो भी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा वीडियो आपको मिल जाएगा और आप समझ सकते हैं कि कितने, क्यों पारो इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंडिंग कराना इतना टफ है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। विश्व व्यापार संगठन में भारत के स्थायी मिशन में काउंसलर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Ashish Chandorkar has been appointed as the counsellor in India's permanent mission in the World Trade Organization. यानी कि आप एक तरह से कह सकते हैं कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में भारत की ओर से एक रिप्रेजेंटेटिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर होगा आशीष चंदोरकर। और 3 साल के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नियुक्त किया है। तो ये प्राइवेट पर्सन को नियुक्त किया है और ये जो है Samahi foundation of policy and research इसके डायरेक्टर हैं। डब्ल्यूटीओ की बात करें यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो देखिए जो इसकी मेंबर कंट्रीज होती हैं तो डब्ल्यूटीओ के कुछ एग्रीमेंट्स होते हैं, उन एग्रीमेंट्स के हिसाब से जो है कंट्रीज़ अपने ट्रेड्स करते हैं। कोई डिस्प्यूट हो जाए तो उन्हीं एग्रीमेंट्स का सहारा लेकर कंट्रीज़ जो है यहाँ पर मामले सुलझाए जाते हैं डब्ल्यूटीओ के द्वारा। यहाँ पर जो है 164 कंट्रीज़ इसकी मेंबर हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए भारत 1995 से 1995 से डब्ल्यूटीओ का मेंबर है। इसकी जो डायरेक्टर जनरल हैं ये है नगोजी ओकोंजो इवेआला, तो ये नाइजीरिया के हैं, ये आप याद रखिएगा नाइजीरिया की हैं ये। साथ ही इसका हेडक्वार्टर्स जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? सही आंसर होगा option B. So India's rank on the World Competitiveness Index is forty third. और यहाँ से आप देख भी सकते हैं फर्स्ट रैंक स्विट्जरलैंड की है, सेकंड स्वीडन की है और थर्ड डेनमार्क की है। देखिए वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स किसके द्वारा कंपाइल किया गया है? Institute for Management Development IMD द्वारा। तो इस इंडेक्स में ये बताया गया है कि जो कोविड नाइन्टीन के कारण जो भी अर्थव्यवस्था में जो गिरावट आई है तो देशों ने किस तरह से अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के साथ-साथ अपने नागरिकों के वेलफेयर के लिए कदम उठाए हैं। और इस इंडेक्स को स्विट्ज़रलैंड ने टॉप किया है, उसके बाद स्वीडन, फिर डेनमार्क, फिर नीदरलैंड्स एंड फिर सिंगापुर। भारत की रैंक फोर्टी थर्ड है। और ब्रिक्स कंट्रीज़ की अगर बात करें तो उसमें भारत दूसरे नंबर पर है, यानी चाइना पहले नंबर पर है जिसकी ओवरऑल सिक्सटीन्थ रैंक है।
निम्नलिखित में से कौन भारतीय ओलंपिक संघ का प्रमुख भागीदार बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option A. So MPL has been has become the principal partner of the Indian Olympic Association IOA। तो देखिए इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने एमपीएल स्पोर्ट्स फाउंडेशन को अपना प्रिंसिपल स्पॉन्सर बनाया है। किस लिए? जो टोक्यो ओलंपिक्स होने वाला है और जो 2022 में बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स जो होने वाले हैं इंग्लैंड में, इसके लिए अपना ऑफिशियल पार्टनर बनाया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि डेढ़ साल तक के लिए ये एग्रीमेंट किया गया है और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर नरेंद्र ध्रुव बत्रा। क्यूबा गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option C. So S Janaki Raman has been appointed as the next ambassador of India to the Republic of Cuba. तो रिपब्लिक ऑफ क्यूबा में नेक्स्ट एम्बेसडर होंगे doctor S Janaki Raman. Cuba की बात करें तो कैपिटल हवाना है और यहाँ की करेंसी क्यूबन पेसो है। तो ये मैप आप देख सकते हैं, ये नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका है, ये बीच में सेंट्रल अमेरिका है और ये जो आप देख रहे हैं इस ये कैरिबियन सी है और मैक्सिको और गल्फ ऑफ मैक्सिको है। तो इस दोनों को जो अलग कर रहा है ये पूरा कहलाता है वेस्ट इंडीज, या फिर आप कैरिबियन कंट्रीज़ कहते हैं। तो जैसे आपने क्रिकेट में देखा होगा वेस्ट इंडीज, तो वो कोई एक देश नहीं है, कई सारे देश मिलकर बनाते हैं यहाँ पर। तो ये जितनी भी कंट्रीज़ हैं, ये क्यूबा हो गया, पोर्टो रिको हो गया, तो ये सभी वेस्ट इंडीज़ में आती हैं और ये सारी कंट्रीज़ मिलकर वेस्ट इंडीज़ रीजन बनाती हैं। तो ये पूरा एरिया वेस्ट इंडीज़ कहलाता है, याद रखिएगा। ये है सेंट्रल अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका और ये है आपका साउथ अमेरिका। और मैक्सिको से लेकर ये पूरा पार्ट जो है इसको आप लैटिन अमेरिका कह सकते हैं, जहाँ पर कि रोमांस लैंग्वेज बोली जाती है, यानी स्पेनिश, पोर्चुगीज़ जिन भी एरियाज में बोली जाती है तो उसको फिर लैटिन अमेरिका बोला जाता है। किस मंत्रालय ने संकल्प से सिद्धि मिशन वन धन पहल शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option C. So ministry of tribal affairs has launched Sankalp Se Siddhi mission one Dhan initiative. तो देखिए जो हमारे ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर हैं अर्जुन मुंडा, तो इन्होंने जो ट्राइफेड का हेड ऑफिस है न्यू दिल्ली में, यहाँ पर संकल्प से सिद्धि मिशन वन धन इस इनिशिएटिव को शुरू किया है। ऑब्वियस सी बात है कि इसका मकसद क्या है, जो ट्राइबल्स हैं उनकी जो उनका जीवन जो है उसको विकास की ओर ले जाना। और साथ ही यहाँ पर देखिए, पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, जो ये मिशन वन धन है इसका मतलब क्या है। जो भी आपका जो ट्राइबल्स होते हैं तो वन से जो भी इनको संपत्ति प्राप्त होती है, वन संपदा जिसे बोलते हैं, जैसे कि लकड़ी हो गया या फिर कई तरह की औषधि हो गई और कई तरह के जो हैं स्पाइसेस हो गए, तो इन सभी ये जो ट्राइबल्स हैं तो इन सभी चीज़ों को जो है मार्केट में उतार सकें, तो यही मिशन है मिशन वन धन। और इसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल एजेंसी है ये है ट्राइफेड। ट्राइफेड क्या करता है, जो भी ट्राइबल लोग जो हैं, जो ये वनों से जो उनको प्राप्त होता है, जैसे कोई औषधि है या फिर मसाले हैं या फिर लकड़ी से ये जो अपना कुछ सामान निर्मित करते हैं, जैसे कोई हैट इन्होंने बना दी, तो इस इस सभी जो सामान है इनको एक अच्छा मार्केट उपलब्ध कराना, इसकी मार्केटिंग करना, ठीक है, इनका निर्यात करना, तो ये सभी जिम्मेदारी ट्राइफेड की है। तो इसी तरह के सात आउटलेट्स और खोले हैं इन्होंने ही, अर्जुन मुंडा ने इनोग्रेट की हैं seven more tribal seven more tribes of India outlets, यानी कि इस तरह के कई सारे कई सारे स्टोर्स खोले हैं जहाँ पर इन ट्राइब्स द्वारा बनाए गए जो सामान हैं वो बेचे जा सकें। इसका मतलब ये है। जब बात हो रही है ट्राइफेड की तो आपको जानना चाहिए tribal cooperative marketing development federation limited, ये इसकी फुल फॉर्म है ट्राइफेड की। और इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं ये प्रवीर कृष्णा हैं। देखिए पूछ लिए जाते हैं इस तरह क्योंकि हमारा ध्यान कम ही जाता है कि ट्राइफेड के मैनेजिंग डायरेक्टर कौन होंगे, है ना, लेकिन एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है, तो इसलिए आप याद रखिएगा प्रवीर कृष्णा इसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। अगस्त 1987 में इसकी स्थापना की गई थी ट्राइफेड की, और ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंतर्गत कार्य करता है। किस बैंक ने digital lending platform easy credit launch किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So IndusInd bank has launched a digital lending platform easy credit. तो लेंडिंग प्लेटफॉर्म है, यानी कि लोन देने का ये कार्य करेगा जो इन्होंने अपना ये प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है इंडस इजी क्रेडिट। बात करें इंडस इंड बैंक की तो एमडी एंड सीईओ हैं सुमंत कथपालिया और हेडक्वार्टर्स पुणे महाराष्ट्र में है। निम्नलिखित में से किसने आईडीबीआई बैंक के सहयोग से एक संपर्क रहित प्रीपेड गिफ्ट कार्ड जिसका नाम शगुन है इसको लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option C. So L I C C S L has launched a contactless prepaid gift card Shagun in collaboration with IDBI bank. तो यहाँ पर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि L I C C S C S L ने जो अपना contactless prepaid gift card Shagun launch किया है, ये किसके साथ कोलेबोरेशन में लॉन्च किया है? तो उस कंडीशन में आंसर होगा आईडीबीआई बैंक। तो आईडीबीआई बैंक के कॉर्पोरेशन कोलेबोरेशन के साथ इसने अपना एक कॉन्टैक्टलेस प्रीपेड गिफ्ट कार्ड जिसका नाम शगुन है ये लॉन्च किया है L I C C S L यानी L I C card services limited ने, और इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है।
भारत और किस देश ने घरेलू कामगारों की भर्ती पर सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सही आंसर होगा option C. So India and Kuwait has signed an MOU for cooperation on recruitment of domestic workers. तो देखिए इसमें क्या होगा, अब जो भारतीय घरेलू कामगार जो हैं इनको कानून के दायरे में लाया जाएगा, इसके अलावा उन्हें कानूनी संरक्षण भी दिया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर ये जानना चाहिए कि गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल GCC, ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बैंकिंग के लिए नहीं, बाकी जो एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे इसमें कौन कौन सी कंट्रीज शामिल है? Saudi Arabia, Kuwait, United Arab Emirates, Qatar, Bahrain, Oman, ये सभी कंट्रीज़ इसमें शामिल हैं। अच्छा, और इसका हेडक्वार्टर्स भी पूछा जा सकता है, चाहे वो बैंक का एग्ज़ाम हो, चाहे वो SSC हो, चाहे वो किसी भी कोई भी एग्ज़ाम हो, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का हेडक्वार्टर्स पहले भी पूछा गया है और आपके किसी भी एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। याद रखिएगा, रियाद सऊदी अरेबिया में इसका हेडक्वार्टर्स है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये काउंसिल है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, इसको आप ध्यान से नोट कर लीजिएगा। साथ ही कुवैत की बात करें तो कैपिटल कुवैत सिटी है और करेंसी है कुवैती दिनार। तो ये आप देख सकते हैं, Saudi Arab, Bahrain, Kuwait, Qatar, UAE और ओमान, तो ये सभी जो हैं गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल बनाती हैं। किस राज्य ने रेव अप नामक एक एक्सेलरेटर कार्यक्रम शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Telangana has launched an accelerator programme called Rev Up. तो देखिए ये जो है एक तेलंगाना का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मिशन है जिसका नाम है रेव अप। तो इसका मकसद क्या है, जो भी स्टार्टअप्स हैं तो बिजनेस प्रॉब्लम्स में उनकी गवर्नमेंट और इंडस्ट्री द्वारा सहायता की जाएगी, यानी कि कोई टफ बिजनेस प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए गवर्नमेंट और इंडस्ट्री की के द्वारा उनकी सहायता की जाएगी। तेलंगाना की बात करें तो चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखर राव, गवर्नर हैं तमिलिसई सौंदरराजन, कैपिटल है हैदराबाद। हाल ही में किस देश के पहले राष्ट्रपति केनेथ कौंड का निधन हो गया है? सही आंसर होगा option D. So Zambia's first president Kenneth Kaunda has passed away recently. और देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी जो है इस पर अपना शोक व्यक्त किया है, तो इसलिए ये न्यूज़ में है। साथ ही फ्रेंड्स जाम्बिया के बारे में हमें जानना चाहिए कि कैपिटल लुसाका है, करेंसी है जाम्बियन क्वाचा और प्रेसिडेंट है यहाँ पर ईदगार चागवो लुंगू। देखिए यहाँ पर प्रेसिडेंट इसलिए मैंने आपको बता दिया क्योंकि जब किसी कंट्री के फर्स्ट प्रेसिडेंट की जो है डेथ हुई है तो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि अब कौन है यहाँ के प्रेसिडेंट, यानी प्रेजेंट टाइम में कौन है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर प्रेसिडेंट बता दिए हैं। साथ ही फ्रेंड जाम्बिया के बारे में हमको दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ज़रूर जानने चाहिए। जिन भी एग्जाम में आपके ज्योग्राफी सब्जेक्ट आता है, ज्योग्राफी से क्वेश्चन आते हैं, तो वहाँ पर ये दोनों पॉइंट्स आपके लिए काफ़ी मददगार रहने वाले हैं। देखिए सबसे पहला तो ये है कि ये जो लेक टेंगानिया है, टेंगानिका, हाँ लेक टेंगानिका है जो ये आपकी, तो ये वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट फ्रेश वाटर लेक है और ये चार कंट्रीज द्वारा शेयर की जाती है, Tanzania, Democratic Democratic Republic of Congo DRC, Burundi and Zambia. तो जाम्बिया यहाँ पर शामिल है, पूछ लिया जाता है इसके बारे में भी। साथ ही दूसरा है विक्टोरिया फॉल्स, इसे बोलते हैं द स्मोक दैट थंडर्स, तो इस नाम से भी इसको जाना जाता है, याद रखिएगा। और ये जो है विक्टोरिया फॉल्स जो है ये जाम्बिया और जिम्बाब्वे के बॉर्डर पर स्थित है और जाम्बेजी रिवर जो है इस पर ये लोकेटेड है, तो याद रखिएगा विक्टोरिया फॉल्स। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है कि किन दो कंट्रीज के बॉर्डर पर है, तो यह आंसर होगा जाम्बिया एंड जिम्बाब्वे। और जो ये जाम्बेजी रिवर है ये Zambia, Angola, Namibia, Botswana, Zimbabwe, Mozambique इन सभी कंट्रीज से फ्लो करती है। भारत और किस देश के बीच साइबर सुरक्षा सहयोग पर संयुक्त कार्य समूह की पहली बैठक आयोजित की गई है? सही आंसर होगा option D. So the first meeting of joint working group JWG on cyber security cooperation between India and Australia was held recently. Australia की बात करें तो कैपिटल कैनबरा है, करेंसी ऑस्ट्रेलियन डॉलर है और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं स्कॉट मॉरिसन। ज़्यादातर गलती ऑस्ट्रेलिया में कहाँ होती है कि इसकी कैपिटल मेलबर्न ज़्यादातर जो है एस्पिरेंट समझ लेते हैं, तो उस दशा में आप याद रखिएगा कैनबरा है ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल। कोर्सेरा द्वारा जारी ग्लोबल स्किल्स रिपोर्ट 2021 में भारत की क्या रैंक है? सही आंसर होगा option D. So India's rank in the global skills report 2021 is 67th। तो देखिए सिक्सटी सेवन्थ है और इसमें क्या बताया गया है, इसमें बताया गया है कि इंडिया में जो है डिजिटल स्किल्स गैप जो है देखा जा रहा है। डिजिटल स्किल्स गैप का मतलब हुआ कि टेक्नोलॉजी से ज़्यादा रूबरू नहीं है यहाँ के लोग, और जो है जो भी कंप्यूटर रिलेटेड वर्क होते हैं तो उसमें ज़्यादा जो है मतलब माहिर नहीं है। इस तरह का डिजिटल स्किल्स गैप यहाँ पर बताया गया है। साथ ही यहाँ पर ग्लोबली तो सिक्सटी सेवन्थ भारत की पोजीशन है, और बाकी अगर अलग अलग डोमेन्स यहाँ पर बताए गए हैं, जैसे बिजनेस डोमेन में फिफ्टी फिफ्थ है और टेक्नोलॉजी एंड डेटा साइंस में सिक्सटी सिक्स्थ है। तो ग्लोबली हमारे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है सिक्सटी सेवन्थ रैंक है। नंबर वन पर है स्विट्ज़रलैंड, दूसरे पर है लग्जमबर्ग और तीसरे पर है ऑस्ट्रिया।
साथ ही इन्होंने ये भी बताया है कि इंडिया का जो स्ट्रॉन्गेस्ट टेक्नोलॉजी स्किल है ये है क्लाउड कंप्यूटिंग। संघर्ष में यौन हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर होगा option D. So international day for the elimination of sexual violence in conflict is observed on June 19। तो जून 19 को ये डे मनाया जाता है। देखिए जहाँ भी जिन भी कंट्रीज़ में गृह युद्ध चल रहा होता है या फिर कई कंट्रीज़ ऐसी हैं जहाँ पर आतंकवादी और आतंकवादी संगठन और जो आम जनता है इनके बीच में झड़प होती रहती है। ज़्यादातर ये अफ्रीकन कंट्रीज़ और जो मिडल ईस्ट कंट्रीज़ हैं यहाँ पर होता है। तो सबसे ज़्यादा जिन्हें इस सब का जो जो भुगतना पड़ता है इसके दुष्परिणाम वो होती हैं यहाँ की महिलाएं। तो इनके साथ काफ़ी ज़बरदस्ती की जाती है, इनकी दशा काफ़ी कमज़ोर है। जैसे यमन हो गया, सीरिया हो गया, अफ़गानिस्तान हो गया और नाइजीरिया हो गया। तो यहाँ पर जो है महिलाओं की स्थिति काफ़ी दयनीय है, क्योंकि इन लोगों को बिना कुछ किए, बिना बात के ही इन सब दशाओं से गुजरना पड़ता है। रेप से, सेक्सुअल स्लेवरी जो हो गया, फोर्स्ड प्रोस्टिट्यूशन हो गया, फोर्स्ड प्रेगनेंसी हो गया, इन सभी से इन्हें गुजरना पड़ता है। तो इसी को लेकर ये डे मनाया जाता है, international day for the elimination of sexual violence in conflict. Puma या प्यूमा मोटर स्पोर्ट के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option C. So Yuvraj Singh has been appointed as brand ambassador of Puma motor sport. तो देखिए इसको पूमा भी बोलते हैं कई जगह और इसको प्यूमा भी बोला जाता है, तो जो भी आपको सही लगे। तो युवराज सिंह को, युवराज सिंह इनके पहले से ही ब्रांड एम्बेसडर हैं, तो ये जो इनकी पार्टनरशिप है इसको फिर से आगे एक्सटेंड कर दिया गया है। प्यूमा की अगर बात करें तो इसका हेडक्वार्टर्स हर्जोजिनाउराच जर्मनी यहाँ पर है। और फ्रेंड्स यहीं पर जो है एडिडास का भी हेडक्वार्टर्स है, आप ध्यान दीजिएगा। पहली भारतीय नौसेना और किस नौसेना अभ्यास अदन की खाड़ी में शुरू हुआ जिसमें आईएनएस त्रिकंद ने अब इस अभ्यास में भाग लिया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. The maiden Indian Navy and European Union naval force exercise began in the Gulf of Aden with INS Trikand participating in the exercise. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए गल्फ ऑफ एडन में पहली बार इंडियन नेवी और यूरोपियन यूनियन नेवल फोर्स के बीच नेवल एक्सरसाइज की गई है और मेडेन एक्सरसाइज है, यानी कि पहली बार हो रही है। किसी भी ए, किसी भी अगर आप कोई प्रोग्राम है उसका पहला संस्करण जब लॉन्च किया जाता है उसको बोलते हैं मेडेन।
साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इसमें फोर कंट्रीज़ की नेवीज़ ने पार्टिसिपेट किया है और इसमें भारत की ओर से आईएनएस त्रिकंड ने पार्टिसिपेट किया। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो गल्फ ऑफ एडन है ये बब एल मंडेब इसके थ्रू रेड सी से कनेक्ट होता है। देखिए तीन टर्म्स होती हैं, बे, गल्फ और स्ट्रेट। तो देखिए इनमें क्या अंतर होता है जल्दी समझते हैं। बे का मतलब होता है, बे इस जगह पर आप आप कह सकते हैं जहाँ पर जो लैंड है वो इनवर्ड जो है कर्व होती है, यानी अंदर की ओर मुड़ी होती है। जैसे बे ऑफ बंगाल आप देखेंगे तो वहाँ से जो आप भारत का जो कोस्टल एरिया देखेंगे वो अंदर की ओर मुड़ा हुआ है, तो इस जगह, ऐसी जगह पर जो वाटर बॉडी होती है उसको बोलते हैं बे। दूसरा आता है गल्फ। गल्फ की पहचान ये है कि जो इसका माउथ है, ये आप माउथ देख रहे हैं काफ़ी नैरो होता है, तो इस तरह की जो वाटर बॉडी होती है उसको गल्फ बोलते हैं। तीसरा है स्ट्रेट। स्ट्रेट क्या होता है? स्ट्रेट भी एक नैरो पैसेज होता है कॉन्टिनेंट्स के बीच में या फिर आइलैंड्स के बीच में, या फिर दो या दो से ज़्यादा जो लार्ज दो जो दो लार्ज वाटर बॉडीज होती हैं उनके बीच का जो रास्ता होता है काफ़ी नैरो होता है, तो उसको स्ट्रेट बोलते हैं। I hope आप बे, गल्फ और स्ट्रेट के बारे में जान चुके होंगे। आगे बढ़ते हैं। भारत के किस गांव को देश का पहला टीकाकरण गांव घोषित किया गया है जिसमें 18 वर्ष से ऊपर के सभी लोगों को पहली खुराक दी गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So V one in India has been declared the country's first vaccinated village with everyone above 18 getting the first dose. तो देखिए जो ये विलेज है वी वन, ये बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट जम्मू कश्मीर में स्थित है। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए, अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें तो यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा है, कैपिटल जम्मू और श्रीनगर है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख ये यूनियन टेरिटरीज बनी है, लेकिन कब से लागू हुआ ये इनका ये स्टेटस? 31 अक्टूबर 2019 से। सूचना और प्रौद्योगिकी संसदीय स्थायी समिति का अध्यक्ष कौन है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं, बैंक एग्जाम में पूछे जाते हैं और बाकी जो एग्जाम होते हैं उसमें भी पूछे जाते हैं। तो सही आंसर होगा option B. So Shashi Tharoor heads the parliamentary standing committee on information and technology. देखिए तो किस लिए ये न्यूज़ में है, यहाँ पर आप न्यूज़ देख सकते हैं, Twitter India deposes before Shashi Tharoor lead led parliamentary panel. तो देखिए यहाँ पर डिपोज का मतलब होता है, डिपोज का मतलब ऐसे होता है किसी को किसी पद से हटाना, लेकिन यहाँ पर इसका मतलब है इंट्रोगेट करना, उनसे पूछना कि आपने ऐसा क्यों नहीं किया, ठीक है, आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपने उसको सही से क्यों नहीं निभाई, इस तरह से। तो देखिए यहाँ पर जो है ट्विटर इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव्स शामिल हुए इस parliamentary standing committee on information and technology के सामने। इसे चेयर किया है शशि थरूर ने। तो सोशल मीडिया और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बारे में आप जानते हैं जो भी विवाद चल रहा है, तो यहाँ पर ट्विटर इंडिया से यही पूछा गया है कि आपने अब तक अपना ग्रीवेंस ऑफिसर क्यों नहीं नियुक्त किया है।
साथ ही देखिए शशि थरूर के बारे में आपको ये जानना चाहिए कि ये लोकसभा एमपी हैं और कहाँ से है, तिरुवनंतपुरम केरल से। तो एमपीज़ की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये भी पूछ ली जाती है एग्जाम में। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए इनकी एक बुक है एन एरा ऑफ डार्कनेस, इसके लिए इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला है इंग्लिश लैंग्वेज की कैटेगरी में। साथ ही अगर हम ट्विटर की बात करें तो इसके फाउंडर्स हैं Jack Dorsey, Biz Stone, Noah Glass, Evan Williams. और 21 मार्च 2006 को इसकी स्थापना की गई थी और इसके सीईओ हैं जैक डोर्सी और इसका हेडक्वार्टर्स यूनाइटेड स्टेट्स में है। साथ ही ट्विटर इंडिया के जो एमडी हैं इनका नाम है मनीष माहेश्वरी, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। साथ ही हाल ही में ट्विटर इंडिया ने टिप जार इस तरह की सर्विस भी प्रोवाइड कराई थी जिस जिसमें कि आप ट्विटर पर कोई लिंक शेयर करके थर्ड पार्टी के थ्रू जो है पेमेंट कर सकते हैं। इब्राहिम रायसी ने किस देश का राष्ट्रपति चुनाव जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Ebrahim Raisi has won Iran's presidential election. जानते हैं इसकी न्यूज़ के बारे में तो देखिए इब्राहिम राइसी इन्होंने ईरान के नेक्स्ट प्रेसिडेंट बनने वाले हैं और इन्होंने हसन रूहानी को जो है रिप्लेस करेंगे। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए ईरान से रिलेटेड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि 2015 में JCPOA यानी joint comprehensive plan of action deal, ये एक न्यूक्लियर डील जो है इस तरह की एक साइन हुई थी किसके बीच में, ईरान और P five plus Germany and European Union के बीच। पी फाइव मतलब जो फाइव परमानेंट मेंबर्स हैं, यूके, यूएस, रशिया, फ्रांस और चाइना, इनके अलावा जर्मनी और यूरोपियन यूनियन के साथ भी ये डील साइन की गई थी। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए अगर हम ईरान की बात करें तो यहाँ के सुप्रीम लीडर हैं अली खामेनी, कैपिटल है तेहरान, करेंसी है ईरानियन रियल और यहाँ की पार्लियामेंट को बोला जाता है मजलिस। साथ ही ये जो डील हुई थी joint comprehensive plan of action deal, तो इसमें से यूनाइटेड स्टेट्स 2018 में अपने आप को विड्रॉ कर चुका है। फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? सही आंसर होगा option B. So Milkha Singh is known as flying Sikh. जानते हैं इस न्यूज़ के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके आने वाले एग्जाम में, यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने पूरा समराइज कर दिया इनके बारे में। देखिए मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख बोलते हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया है। कहाँ पर बॉर्न हुए थे ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गोविंदपुरा में, जो कि ये पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस में लोकेटेड है। इनको 1959 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ये इकलौते ऐसे एथलीट हैं जिन्होंने एशियन गेम्स और कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड जीता है। साथ ही ये first Indian track and field athlete हैं जिन्होंने British Empire and Commonwealth Game जो कि 1958 में हुए थे यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता था। माकोम स्पेंच जो कि साउथ अफ्रीका के हैं, इन्हें इनको इन, इनको इन्होंने हराया था मिल्खा सिंह जी ने।
साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इन्होंने भारत को 1956 के जो ओलंपिक्स हुए हैं मेलबर्न में, 1960 के जो ओलंपिक्स हुए हैं रोम में और 1964 के ओलंपिक्स जो हुए हैं टोक्यो में, यहाँ पर भारत को रिप्रेजेंट किया है। यानी तीन ओलंपिक में इन्होंने भारत को रिप्रेजेंट किया है। साथ ही इन्होंने four Asian Games gold medals भी जीते हैं। दो तो इन्होंने 1958 में जीते और दो जीते इन्होंने 1962 में। इस तरह से आप देख सकते हैं इनकी मेडल टैली। देखिए 1958 के एशियन गेम्स में दो गोल्ड जीते हैं, फिर 1958 का जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे उसमें इन्होंने गोल्ड जीते, 1962 में भी इन्होंने दो एशियन जो गोल्ड मेडल्स जीते हैं। और हाल ही में आपको जानना चाहिए इनकी वाइफ निर्मल कौर, इनका भी जो है निधन हो गया है। तो ये किस लिए फेमस थी? क्योंकि इन्होंने भारत की वॉलीबॉल टीम को कैप्टन किया था। गुरुप्रसाद मोहापात्रा जिनकी मृत्यु कोविड के कारण हुई, किस विभाग में सचिव थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. Guruprasad Mohapatra who died due to post Covid complications was the secretary in department of industry and internal trade. तो ये सेक्रेटरी थे DPIIT, ये याद रखिएगा, department of industry and internal trade में। और इससे पहले ये एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन भी रह चुके हैं। फ्रेंड्स दो चीज़ें हैं यहाँ पर आपको जाननी चाहिए। एक तो यही जिसके बारे में हम क्वेश्चन में बात कर रहे हैं, DPIIT, department of industry and internal trade, ये ministry of commerce and industry के तहत आता है। जबकि इसी तरह से एक है DIPAM, department of investment and public asset management. कभी कभी इसकी फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है, कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि यहाँ पर पी का मतलब क्या है या ए का मतलब क्या है। तो ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत। दोनों ही डिपार्टमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा किन मिनिस्ट्री के तहत आते हैं। 2021 विश्व शरणार्थी दिवस की थीम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, करेक्ट आंसर होगा option D. So together we heal learn and shine is the theme for 2021 world refugee day. तो ये 20 जून को मनाया जाता है वर्ल्ड रिफ्यूजी डे। देखिए यूनाइटेड नेशंस 1951 रेफ्यूजी कन्वेंशन के हिसाब से रिफ्यूजी का मतलब होता है ऐसा कोई समवन यानी ऐसा कोई पर्सन जिसको कि जो अपना घर अपना देश छोड़ने के लिए मजबूर हो। क्यों? क्योंकि उसको ऐसा लगता है कि वहाँ पर उसको प्रोसिक्यूट किया जा सकता है, वहाँ पर उस अत्याचार हो सकते हैं या फिर वहाँ पर उसकी जान को खतरा है, क्योंकि उस रीजन में जो है लोग रेस के हिसाब से, रिलीजन के हिसाब से, मेंबरशिप के हिसाब से डिवाइडेड हैं। तो उनको बोला जाता है रिफ्यूजी, जो मजबूर हो जाए अपना घर छोड़ने के लिए। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए, थीम मैंने आपको बता दिया, together we heal learn and shine. और जो ये United Nations high commissioner for refugees है, UNHCR, इसका हेडक्वार्टर्स जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका हेडक्वार्टर्स पूछा जाता है एग्जाम्स में।
कितने पर्यावरण कार्यकर्ताओं को 2021 का गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार मिला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option D. So 6 environmental activist received the 2021 Goldman Environmental Prize. देखिए जो ये गोल्डमैन एनवायरमेंटल प्राइज है इसको ग्रीन नोबेल भी बोला जाता है और गोल्डमैन एनवायरमेंटल फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। देखिए जब भी आप इस तरह के क्वेश्चन देखते हैं तो दो तरह से इस तरह के क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। मान लीजिए किसी इंडियन को मिला होता तो या तो क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है कि किस इंडियन को ये पुरस्कार मिला है। दूसरी तरह से जो आजकल ज़्यादा पूछा जाता है वो ये होता है, मान लीजिए किसी इंडियन को कोई पुरस्कार मिला है और उसके अलावा वो छः और लोगों को मिला है, तो ये पूछा जा सकता है कि इन इंडियन को ये पुरस्कार मिला है, इनके अलावा और कितनों को मिला है, यानी टोटल कितनों को मिला है। तब ऑप्शन में आ जाता है पाँच को, छः को, सात को, आठ को। ठीक है, इस तरह से भी क्वेश्चन आजकल बनने लगे हैं, तो ध्यान दीजिएगा, इस तरह के क्वेश्चन को दो तरह से पूछा जा सकता है। साथ ही आपको बता दें जो ये गोल्डमैन एनवायरमेंटल प्राइज है इसकी स्थापना 1989 में सैन फ्रांसिस्को में की गई थी। किसके द्वारा? रोडा एंड रिचर्ड गोल्डमैन के द्वारा। और देखिए ये सिक्स रिसिपिएंट हैं इन अवार्ड्स के, तो इनको आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। किस देश को केंद्र सरकार ने अपने नए संसद भवन निर्माण के लिए एक सौ आठ दशमलव दो आठ मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option B. So Indian government has extended a loan of USD 108.28 million for construction of Eswatini new parliament building. जानते हैं इसके बारे में। देखिए ई स्वात ई स्वातिनी जिसे पहले स्वाजीलैंड के नाम से जाना जाता था, तो इसको भारत भारत गवर्नमेंट एग्जिम बैंक के थ्रू 108.28 मिलियन यूएस डॉलर का लोन प्रोवाइड कराएगी। किस लिए? यहाँ की न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग बनाने के लिए। साथ ही ई स्वातिनी के बारे में आपको जानना चाहिए कि यहाँ पर दो कैपिटल हैं, एक तो है मबाबने, दूसरी है लोबामडा लोबाम्बा, और यहाँ की करेंसी है स्वाजी लिलानजिनी। और जब बात हो रही है एग्जिम बैंक की तो आपको ये भी जानना चाहिए कि हाल ही में जो एग्जिम बैंक है यानी export import bank of India, इसने श्रीलंकन गवर्नमेंट को सोलर एनर्जी सेक्टर में फाइनेंस के लिए 100 मिलियन यूएस डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट भी प्रोवाइड कराई है। तो दो हो गए आपके पास, एक तो ई स्वातिनी को एग्जिम बैंक ने प्रोवाइड कराया है लोन और दूसरा श्रीलंकन गवर्नमेंट को प्रोवाइड कराया है। अच्छा, यहाँ पर जो दिया है line of credit, line of credit का मतलब होता है कि आपने किसी कंट्री को ये कह दिया कि आप हम आपको सौ रुपये देते हैं, आपको जब ज़रूरत पड़े तो आप इसमें से खर्च कर सकते हैं। सौ रुपये की लिमिट है। यदि आपको कभी इसमें से बीस रुपये चाहिए तो आप बीस रुपये जो है अपने प्रोजेक्ट में लगा सकते हैं। उसके बाद आपको पचास रुपये चाहिए तो आप पचास रुपये प्रोजेक्ट में लगा सकते हैं। यानी कि आपने उसको एक जो है अप्रूव कर दिया है, वो फिर कभी भी उसको यूज़ करे, इसको बोलते हैं लाइन ऑफ क्रेडिट।
निम्नलिखित में से कौन वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की partnership for new work standard पहल में शामिल हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option B. So Wipro has joined the World Economic Forum's partnership for new work standards initiative. जानते हैं इसके बारे में। तो विप्रो ने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की partnership for new work standards initiative इसको ज्वाइन किया है। विप्रो की अगर हम बात करें तो इसके चेयरमैन हैं रिशाद प्रेमजी, सीईओ है थियरी डेलापोर्टे और हेडक्वार्टर्स है बेंगलुरु में। विप्रो के बारे में हमने हाल ही में कौन-कौन से करंट अफेयर्स पढ़े हैं? एक तो ये पढ़े हैं कि विप्रो ने फिनास्त्रा के साथ एक पार्टनरशिप की है, किस लिए? जो इसकी ट्रांजैक्शन बैंकिंग है इसमें डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को एक्सीलरेट करने के लिए, इसको तेजी लाने के लिए। साथ ही अनूप पुरोहित, इसको विप्रो ने अपना चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर अपॉइंट किया है। निम्नलिखित में से किसने रघु नरूला को wealth and personal banking India का प्रमुख नियुक्त किया है? सही आंसर होगा option B. So HSBC has appointed Raghu Narula as the head of wealth and personal banking India. तो देखिए एचएसबीसी आप जानते हैं, तो इसने रघु नरूला को, जो भारत में इसका वेल्थ एंड रिटेल बैंकिंग इस तरह का एक डिपार्टमेंट आप समझ सकते हैं, तो इसका हेड नियुक्त किया है। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये HSBC holdings public limited company है, पीएलसी, इसका मतलब होता है पब्लिक लिमिटेड कंपनी, इसका headquarters 8 Canada Square London United Kingdom में है। तो 8 कनाडा स्क्वायर में किस संस्था का हेडक्वार्टर है आपसे पूछा जा सकता है, तो आंसर होगा एचएसबीसी होल्डिंग्स का। कहाँ पर है? लंदन में है। और साथ ही इसकी सब्सिडरी फर्म है Hong Kong and Shanghai banking corporation limited, इसका हेडक्वार्टर्स हांगकांग में है। तो ये पूरा एक ग्रुप है, इसके अंतर्गत कई सारी सब्सिडरी हैं, उनमें से एक ये भी है। वरिष्ठ नौकरशाह विष्णुपद सेठी द्वारा लिखित कविताओं की पुस्तक beyond here and other poems का विमोचन किसने किया है? सही आंसर होगा option C. So Naveen Patnaik, who is the current chief minister of Odisha, released a book of poems Beyond Here and Other Poems written by senior bureaucrat Vishnupad Sethi. और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए, हमने उड़ीसा के बारे में हाल ही में क्या पढ़ा था कि उड़ीसा ने हाल ही में 3 डे का एक इनका फेस्टिवल होता है रोज़ा पर्व, तो हमने इसको MCQ में किया था, तो मैंने इसको प्रोनाउंस किया था राजा पर्व। तो आप में से ये एक एस्पिरेंट्स शायद वो उड़ीसा से ही हैं, तो उन्होंने बताया था कि इसको राजा नहीं बोलते हैं, इसको रोज़ो बोलते हैं, रोज़ो पर्व। तो ये जो है उड़ीसा में मनाया गया। निम्नलिखित में से किसने आदि प्रशिक्षण पोर्टल लॉन्च किया है? सही आंसर होगा option B. So tribal affairs minister Arjun Munda has launched Adi परीक्षण प्रशिक्षण पोर्टल।
तो देखिए इस पोर्टल के थ्रू क्या होगा कि जितने भी ट्राइबल्स रिलेटेड जो प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल्स द्वारा या फिर उसके अंतर्गत जो संस्थान आते हैं उनके द्वारा, तो उन सभी को मॉनिटर यहाँ पर किया जा सकता है इस आदि प्रशिक्षण पोर्टल के थ्रू। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट ने सुमंत सिन्हा को एसडीजी पायनियर्स 2021 के रूप में मान्यता दी है। वह किस कंपनी के अध्यक्ष और एमडी हैं? सही आंसर होगा option D. Recently United Nations Global Compact has recognised Sumant Sinha as SDG Pioneers 2021. He is the chairman and MD of Renew Power. और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो ये United Nations Global Compact UNGC है, इसके सीईओ एंड एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं संदा ओजियम्बो। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी सेबी के बोर्ड के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option D. So Anand Mohan Bajaj has been appointed as a member of the board of securities and exchange board of India यानी सेबी। तो देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आनंद मोहन बजाज जो कि डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स में एडिशनल सेक्रेटरी हैं, इनको सेबी में जो है आ, सेबी का जो बोर्ड है उसमें एक मेंबर के रूप में नियुक्त किया गया है। ये तरुण बजाज को रिप्लेस करेंगे। तरुण बजाज जो है रेवेन्यू सेक्रेटरी हैं। साथ ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो अदर अपॉइंट किए गए हैं ये है के वी आर मूर्ति। तो ये पहले से ही हैं, अब इन्होंने आनंद मोहन बजाज को अपॉइंट किया है। तो दो जो इनका बोर्ड होता है इसमें कई मेंबर होते हैं, तो इसमें गवर्नमेंट की तरफ से ही इन दोनों को जो है अपॉइंट किया गया है। सेबी की अगर हम बात करें तो 12 अप्रैल उन्नीस सौ बयानवे यानी ट्वेल्थ, ट्वेल्थ अप्रैल 1992 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और चेयरपर्सन है अजय त्यागी। दुनिया का पहला लकड़ी का उपग्रह वीज़ा वुडसेट किस देश से लॉन्च किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. The world's first wooden satellite Visa WoodSat would be launched from New Zealand. जानते हैं इस न्यूज़ के बारे में। तो देखिए यूरोपियन स्पेस एजेंसी ESA तो ये प्लान कर रही है कि 2021 के अंत तक हम वर्ल्ड की फर्स्ट वुडन सैटेलाइट जिसका नाम वीज़ा वुडसेट है इसको लॉन्च करेंगे। तो मकसद वही है कि किस तरह से जो प्लाई होती है या फिर जो वुड होती है ये स्पेस कंडीशन में किस तरह से रिएक्ट करती है, क्या प्रभाव पड़ता है, ये जानना इसका मकसद है। और ये जो है रॉकेट लैब इलेक्ट्रॉन रॉकेट के थ्रू लॉन्च की जाएगी। कहाँ से? माहिया पेनिनसुला लॉन्च कॉम्प्लेक्स जो कि न्यूजीलैंड में है। और अगर हम इसकी बात करें तो ये वन के जी की नैनो सैटेलाइट है, ten by ten by ten centimetre की। साथ ही इसको जो है डिज़ाइन और बिल्ड किया है फिनलैंड के द्वारा।
न्यूजीलैंड की बात करें तो पीएम है जेसिंडा आर्डन, कैपिटल है वेलिंगटन और करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने पहले किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So United Nations General Secretary General Antonio Guterres has served previously as Prime Minister of Portugal. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए किस लिए क्वेश्चन लिया है, ये इसलिए क्वेश्चन लिया है क्योंकि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली द्वारा एंटोनियो गुटेरेस को यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल पद पर रीअपॉइंट किया गया है। इनका ये कार्यकाल 1 जनवरी 2022 से शुरू होगा और 31 दिसंबर 2026 तक चलेगा। फिलहाल 1 जनवरी 2017 से ये ninth United Nations General Secretary के पद पर कार्यरत हैं या सेक्रेटरी जनरल के पद पर कार्यरत हैं। फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले भी बताया था और फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा, एक एग्ज़ाम में इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, सेम ऐसा ही क्वेश्चन पूछा गया था, पर उसमें ऑप्शंस थोड़ा अलग दिए थे। उसमें ये पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सेक्रेटरी जनरल, यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल पहले किसी देश के प्राइम मिनिस्टर के रूप में भी कार्य कर चुके हैं। तो चार सेक्रेटरी जनरल उसमें दिए गए थे जो पहले रह चुके हैं, उनमें से एक ऑप्शन एंटोनियो गुटेरेस का भी था, तो वही सही आंसर होना था। तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, तो इसलिए मैंने इस तरह से क्वेश्चन आपके सामने पेश किया है। साथ ही आपको बता दें कि ये पुर्तगाल या पोर्चुगल इसके प्राइम मिनिस्टर रहे हैं 1995 से 2002 के बीच में। साथ ही ये सोशलिस्ट इंटरनेशनल और United Nations High Commissioner for Refugees इसके भी प्रेसिडेंट रह चुके हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए यूनाइटेड नेशंस में 193 मेंबर्स हैं, हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में है। साथ ही इंडोनेशिया पहला और इकलौता ऐसा देश है जो एक बार यूनाइटेड नेशंस से अपनी Membership विड्रू कर चुका था, यानी कि अपने आप को वहाँ से हटा चुका था, लेकिन फिर से इसने खुद को ज्वाइन कर लिया था यूनाइटेड नेशंस में। तो ये भी फैक्ट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन है यूनाइटेड नेशंस में, तो ये है टी एस तिरुमूर्ति। साथ ही फ्रेंड्स, इससे पहले हम आगे बढ़ें तो आपको जानना चाहिए, देखिए ये एक कमेंट हमारे करंट अफेयर्स पर आया है। तो मिस्टर शिबू लिखते हैं, जब से आपके करंट अफेयर्स देखा है speed test and mock test पर 10 से 15 नंबर्स ज़्यादा आ रहे हैं और वन रिक्वेस्ट की स्टैटिक जीके थोड़ा इंक्रीज़ कर दो और मज़ा आएगा। तो थैंक यू मिस्टर शिबू। और फ्रेंड्स, आने वाले समय में यदि आपको भी ऐसा कभी लगता है कि जनरल अवेयरनेस के प्रति आपकी जो सोच है वो बदली है और अब आपको इसमें इंटरेस्ट आने लगा है, तो कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए फ़िलहाल आगे बढ़ते हैं।
2021 अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So yoga for wellbeing is the theme for 2021 international yoga day. जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए, इस बार 2021 में जो योगा डे मनाया जा रहा है ये seventh annual international yoga day है, यानी सेवन्थ एडिशन है। और इस बार इसका थीम है योगा फॉर वेलबींग। आपको जानना चाहिए कि 11 दिसंबर 2014 में यूनाइटेड नेशंस ने डिक्लेयर किया था कि 21 जून को इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाएगा और पहला इंटरनेशनल डे ऑफ योगा मनाया गया आपका 21 जून 2015 में। तो 2014 में डिक्लेयर किया गया था और पहला मनाया गया 2015 में। और इसी साल 2015 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक टेन रुपीज़ का कॉमेमोरेटिव कॉइन भी इसी उपलक्ष्य में जारी किया था। नीरज चोपड़ा किस खेल प्रतियोगिता में भाग लेते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Neeraj Chopra competes in javelin throw event. देखिए किस लिए न्यूज़ में है, आप न्यूज़ पढ़ सकते हैं। Neeraj Chopra wins javelin gold medal in meeting Cidade de Lisboa in Lisbon. तो देखिए यहाँ पर एक प्रतियोगिता हुई है तो इसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। तो देखिए जानते हैं इसके बारे में। तो नीरज चोपड़ा जो हैं इन्होंने जेवलिन गोल्ड मेडल जीता है। ये लिस्बन यानी पुर्तगाल की जो कैपिटल है यहाँ पर एक इवेंट हुआ है, तो इसमें इन्होंने जेवलिन थ्रो में ये गोल्ड मेडल जीता है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए नीरज चोपड़ा जो हैं ये हरियाणा के हैं। देखिए इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं जब किसी स्पोर्ट्स पर्सन का स्टेट पूछ लिया जाता है। बैंक एग्जाम में भी ये देखा गया है और बाकी जो एग्जाम होते हैं उनमें भी इस तरह से क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए कि 2018 एशियन गेम्स और 2018 कॉमनवेल्थ गेम्स में भी इन्होंने गोल्ड मेडल्स जीते हैं भारत के लिए। हाल ही में किस देश ने डीप ओशन मिशन को मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option A. So India has recently approved deep ocean mission. जानते हैं इस मिशन के बारे में। तो देखिए यूनियन कैबिनेट ने ये पहले काफ़ी पहले से ये पेंडिंग पड़ा हुआ था, ये मिशन अप्रूव अप्रूवल इसको नहीं मिल पा रही थी, लेकिन अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसको अप्रूव कर दिया है डीप ओशन मिशन। तो देखिए इसके तहत क्या होगा, जो भारत के जो क्रू है, जो गोताखोर आप कह सकते हैं, तो ये लोग क्या है ओशन में 6000 मीटर डीप जाएंगे और वहाँ पर प्रीसियस मेटल्स इनकी खोज करेंगे। क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि जो डीप ओशन रीजन जो है, मतलब काफ़ी गहराई वाला जो रीजन होता है ओशन का, तो 95% पार्ट तो उसका अब तक एक्सप्लोर ही नहीं हुआ है, यानी अब तक कभी उस पर रिसर्च हुई ही नहीं है कि वहाँ पर क्या-क्या स्थित है। तो इसी को लेकर जो है ये मिशन लॉन्च होने वाला है। और इस मिशन की जो कॉस्ट रहने वाली है ये 4077 करोड़ रुपीज़ रहने वाली है और अगले 5 साल तक ये जो मिशन है ये चलेगा। और इस मिशन के लिए नोडल मिनिस्ट्री रहेगी मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज, इसके हेड हैं डॉक्टर हर्षवर्धन।
और आपको जानना चाहिए 2021 से 2030 का जो दशक है, जो डेकेड है, ये मनाया जा रहा है decade of ocean science for sustainable development के रूप में। तो ये सभी पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। किस संगठन ने 2021 लैंड फॉर लाइफ अवार्ड जीता है? सही आंसर होगा option D. So familial forestry organisation has won the 2021 land for life award. जानते हैं इसके बारे में। देखिए तो किसके द्वारा दिया जाता है? UNCCD यानी United Nations Convention to Combat Desertification, इसके द्वारा ये लैंड फॉर लाइफ अवार्ड दिया जाता है। और इस बार ये दिया गया है फैमिलियल फॉरेस्ट्री ऑफ राजस्थान को, और इसके जनक हैं श्याम सुंदर ज्याणी। तो इनके द्वारा ये कंसेप्ट जो है ईजाद किया गया है। तो इसके तहत जो ट्रीज़ हैं, जो पेड़ हैं, उनको फैमिली मेम्बर की तरह ट्रीट किया जाता है। तो इसी थीम पर इन्होंने अपना एक कैंपेन चलाया हुआ है। और आपको जानना चाहिए जो ये United Nations Convention to Combat Desertification है, इसका हेडक्वार्टर्स बोन जर्मनी में है। विश्व का तीसरा सबसे बड़ा हीरा किस देश में पाया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option D. So world's third largest diamond found in Botswana. तो देखिए बोत्सवाना में एक कंपनी है, डायमंड कंपनी, इसका नाम है देवस्वाना। तो इन्होंने जो है 1098 कैरेट का डायमंड जो है ये इन्हों-, इन्होंने, अ, डिस्कवर किया है और ये थर्ड लार्जेस्ट डायमंड बताया जा रहा है। और 73 mm लॉन्ग, 52 mm वाइड और 27 mm थिक जो है इसकी मेजरमेंट बताई जा रही है। साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि जो अब तक का बिगेस्ट डायमंड है, जो अब तक का जो डिस्कवर हुआ है, ये 3106 कैरेट का है। इसका नाम है कुलिनन डायमंड। ये साउथ अफ्रीका में डिस्कवर किया गया था। और उसके बाद दूसरे नंबर पर है 1109 कैरेट का आपका, अ, ये लेसेडी ला रोना, इसको भी बोत्सवाना में डिस्कवर किया गया था साल 2015 में। बात करें अगर बोत्सवाना की तो फ्रेंड्स ये अफ्रीका का लार्जेस्ट डायमंड्स प्रोड्यूसर कंट्री है और इसकी जो कैपिटल है ये, अ, गैबरोन है और करेंसी है यहाँ की बोत्सवाना पूला और प्रेसिडेंट है यहाँ के मोक, अ, वित्सी मेसीसी। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में संस्कृति और पर्यटन मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने किस शहर में आयोजित झंडा सत्याग्रह में भाग लिया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So recently culture and tourism minister Prahlad Singh Patel participated in flag satyagraha organised in Jabalpur, Madhya Pradesh.
तो जबलपुर मध्य प्रदेश में ये फ्लैग सत्याग्रह का और को ऑर्गेनाइज किया गया है। आपको बता दें कि ये सत्याग्रह जो है इसलिए किया गया है क्योंकि 18 मार्च 1923 को जो है फर्स्ट ट्राई कलर यानी पहला तिरंगा यहीं पर होस्ट किया गया था, यहीं पर फहराया गया था जबलपुर में, मध्य प्रदेश में। आगे बढ़ते हैं। सीआईआई के अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 में भारत का सकल घरेलू उत्पाद कितने प्रतिशत बढ़ने की उम्मीद है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So as per the CII, India's gross domestic product यानी GDP is expected to grow at 9.5% in fiscal year 2021-22। So 9.5% से ग्रो करेगी हमारी जीडीपी, ये कहा है कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री यानी सीआईआई ने। ओरेकल सीएक्स कार्यान्वयन के लिए किस बैंक ने इन्फोसिस को चयनित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So Federal Bank has enlisted Infosys for Oracle CX implementation. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए, फेडरल बैंक का एक जो ये ओरेकल सीएक्स, ये जो एक टूल है, कैसा टूल है ये? Cloud based customer relationship management tool है। तो इसको जो है इसकी मार्केटिंग के लिए, इसके सेल्स के लिए और कस्टमर एक्सपीरियंस अच्छा प्रोवाइड कराने के लिए फेडरल बैंक ने इन्फोसिस को ये जिम्मेदारी दी है। तो ये प्रोडक्ट आप याद रखिएगा ओरेकल सीएक्स, ये फेडरल बैंक से रिलेटेड है और इसके पूरे मैनेजमेंट के लिए इन्फोसिस को जिम्मेदारी दी गई है। फेडरल बैंक के बारे में आपको जानना चाहिए कि इसके MD and CEO Shyam Srinivasan है और चेयरपर्सन है ग्रेस एलिजाबेथ कोशी और इसका हेडक्वार्टर्स एलुआ कोची केरल में है। भारत में कितने कॉलेजों ने MGNCRE द्वारा one district one green champion award जीता? सही आंसर होगा option D. So 400 colleges across India won the one district one green champion award by given by MGNCRE। MGNCRE का मतलब है Mahatma Gandhi National Council of Rural Education. तो इसने friends one district one green champion award दिए हैं कितने? 400 कॉलेजेस को। और ये जो MGNCRE है ये आता है आपका जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है इसके तहत। अंबुजा सीमेंट फाउंडेशन ने 10 राज्यों में ग्रामीण युवाओं को कौशल प्रदान करने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ हाथ मिलाया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So Ambuja Cement Foundation has joined hands with NABARD to skill rural youth in 10 states. जानते हैं इसके बारे में।
देखिए, जो ग्रामीण इलाके के जो युवा हैं तो उनमें स्किल्स इम्पार्ट करने के लिए, उनमें स्किल्स प्रदान करने के लिए, स्किलफुल उन्हें बनाने के लिए अंबुजा सीमेंट फाउंडेशन ने नाबार्ड यानी National Bank for Agriculture and Rural Development के साथ एक पार्टनरशिप की है। और नाबार्ड जो है ग्राम्य विकास निधि के तहत इनको जो अंबुजा सीमेंट फाउंडेशन है इसको ग्रांट भी प्रोवाइड कराएगा। नाबार्ड के बारे में आपको जानना चाहिए कि इसकी स्थापना 12 जुलाई 1982 को हुई थी, 12 जुलाई 1982 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और फिलहाल इसके चेयरमैन हैं गोविंदा राजुलू चिंतला। और आपको बता दें कि जो नाबार्ड की स्टेब्लिशमेंट है, जो इसका गठन है, ये बी शिवरामन, बी शिवारमन कमेटी इसकी सिफारिश पर किया गया था। ये फैक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के पूर्व उपाध्यक्ष का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So C R Viswanathan was the former vice president of All India Football Federation and he has passed away recently. तो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के वाइस प्रेसिडेंट होने के साथ साथ ये तमिलनाडु फुटबॉल एसोसिएशन के फॉर्मर प्रेसिडेंट भी रह चुके थे। विश्व सिकल सेल जागरूकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B, World Sickle Cell Awareness Day is observed on June 19। तो वर्ल्ड सिकल सेल डे ये 19 जून को हर साल मनाया जाता है। किस लिए? जो सिकल सेल डिसऑर्डर है उसके प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए। देखिए, जो ये सिकल सेल एनीमिया है ये एक genetic red blood cell disorder है, यानी कि शरीर में जो है जो रेड ब्लड सेल्स हैं ये पर्याप्त मात्रा में जो है नहीं बन पाती हैं, तो उसके कारण जो ऑक्सीजन सप्लाई है वो भी डिस्टर्ब हो जाती है। उस भारतीय क्रिकेटर का नाम बताइए जिसे वन प्लस द्वारा ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So OnePlus has appointed Jasprit Bumrah as its brand ambassador. तो देखिए, जो आप जानते हैं स्मार्टफोन ब्रांड है वन प्लस, तो इसने जसप्रीत बुमराह को अपने वियरेबल्स कैटेगरी के लिए ब्रांड एम्बेसडर चुना है। वियरेबल्स कैटेगरी मतलब जैसे वॉच हो गई, ठीक है, तो जो पहनने वाली चीज़ें होती हैं, इस तरह की कैटेगरी के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है जसप्रीत बुमराह को। अ कश्मीरी सेंचुरी नामक पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So Khemlata Wakhlu is the author of the book titled a Kashmiri Century. काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है फ्रेंड्स, इसको आप जरूर नोट डाउन कीजिएगा। साथ ही गाइस, current affairs funda को आप Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं।
और दोस्तों यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप ज़रूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ शेयर ज़रूर करें। और इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप हमें ये ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो सेशन आपको कैसा लगा। Thank you guys.